हेलो बच्चों, कैसे आप लोग? Welcome to the amazing platform of PW again. I am your chemistry teacher doctor Pallavi Kulkarni आणि आज आपण डिस्कस करणार आहोत एक नवीन चॅप्टर फ्रॉम the class 11. चॅप्टरचं नाव आहे states of matter किंवा states of matter gaseous and liquid states. Solid स्टेट्सबद्दल आपण क्लास 12मध्ये शिकणार आहोत. यावर्षी क्लास 11साठी आपण दोन फिजिकल स्टेट शिकणार आहोत, that is the gaseous state and the liquid state. चॅप्टरला start करण्याच्या आधी एक साधी सिंपल एक गोष्ट सांगते तुम्हाला. अलीकडेच कुठल्या तरी पुस्तकात वाचली होती. तर ती गोष्ट आहे एका मुलाबद्दल. एक खूप हुशार किंवा काय म्हणतात स्टुडियस मुलगा आहे. त्याला सायन्सबद्दल खूप रुची होती आणि तर त्याचं बालपण किंवा तो जेव्हा लहान होता तेव्हा तो अतिशय गरीब परिस्थितीतून पुढे आलेला. त्याच्या घरी खाण्यापिण्याचे पण प्रॉब्लेम होते, पण त्यातूनही त्यांनी बेसिक एज्युकेशन कंप्लीट केलं. ठीक आहे, तर ते तर गरजेचंच असतं. त्याच्यानंतर जेव्हा त्याला पुढचं शिक्षण घ्यायचं होतं सायन्समध्ये, घरच्या परिस्थितीमुळे ते जमलं नाही. तर त्यांनी काय केलं की ॲक्सेप्टेड the odd jobs आहे ना, त्याने काही जॉब चालू केले आपल्या फॅमिलीला सपोर्ट करण्यासाठी किंवा स्वतःला हेल्प होण्यासाठी. त्यामध्ये त्यांनी एके ठिकाणी एक जॉब ॲक्सेप्ट केला, तो होता एका पुस्तकाच्या दुकानामध्ये बुक बाइंडिंगचा जॉब. तर पुस्तकांना बाइंडिंग करायचं, पुस्तकं उकळू नये म्हणून, आपल्याला माहिती आहे ना आपण पुस्तकांची पानं निघू नये म्हणून बाइंडिंग करतो, तर तसं साधा जॉब होता पुस्तकांच्या दुकानामध्ये. तर त्या ठिकाणी त्यांनी फक्त जॉब नाही केला, त्यांनी काय केलं, त्यांनी तिथे जी जी पुस्तकं अवेलेबल होती ती सगळी सायन्सची पुस्तकं त्यांनी वाचून काढली आणि त्याला सायन्समध्ये इतका जास्त इंटरेस्ट आला की त्यांनी जे काही कॉन्सेप्ट असतील त्या सगळ्या सायन्सच्या कॉन्सेप्ट त्यांनी शिकून घेतल्या. त्यानंतर त्यांनी बऱ्याचशा इन्स्टिट्यूट्समध्ये, रिसर्च इन्स्टिट्यूटमध्ये ट्राय केलं की कुणीतरी त्याला रिसर्चसाठी किंवा पुढच्या एज्युकेशनसाठी घेईल, ॲक्सेप्ट करेल. त्यातही खूप हर्डल्स आले. मग शेवटी त्याला एका ठिकाणी ॲक्सेप्टन्स मिळाला आणि तिथे त्यांनी त्याचा रिसर्च केला. त्याच्यामध्ये त्याला खूप सारे प्रायझेस मिळाले आणि तो खूप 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 मोठा शास्त्रज्ञ बनला. त्या शास्त्रज्ञाचं नाव आहे मायकेल फॅरेडे, ज्याच्यामुळे तुम्ही फिजिकल chemistry मध्ये बरेचसे लॉ शिकता आणि आपला सगळ्यात आवडता मॉलिक्यूल ऑर्गॅनिक chemistry ज्याच्याशिवाय इनकम्प्लीट आहे तो म्हणजे बेन्झिन. त्या बेन्झिनची डिस्कवरी कोणी केली आहे तर मायकेल फॅरेडेने केली आहे. तर तुम्ही बघा किती छोट्याशा घरातून किंवा किती छोट्याशा अतिशय प्रतिकूल परिस्थितीतून तो आलेला, तरीसुद्धा तो कुठच्या कुठे गेला है ना. ते आज किती मोठ्या लेवलचे सायंटिस्ट म्हणून आपण त्यांचे लॉज वाचतो, त्यांच्याबद्दल बऱ्याचशा गोष्टी आपण chemistry मध्ये वाचतो आणि आपल्याला माहिती आहे की त्यांचं कॉन्ट्रीब्युशन खूप जास्त मोठं आहे. तर इथे माझा सांगण्याचा उद्देश असा की आपल्याकडे जे काही रिसोर्सेस अवेलेबल आहेत ते रिसोर्सेस कमी न समजता आपण त्याच्यामधूनच जास्त बेस्ट किंवा what we can do best from the whatever we have available हे आपण विचार केला पाहिजे.
तर चला तर मग स्टार्ट करूया the chapter states of matter. तर सगळ्यात आधी इंट्रोडक्टरी पार्ट बघणार. Let's see first of all उसमें क्या क्या टॉपिक्स हम लोग कवर करेंगे आज के इस लेक्चर में. तो हम लोग ये टॉपिक्स कवर करेंगे. सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके बाद इंटरमोलिकुलर फोर्सेस के बारे में देखेंगे, characteristic properties of gases, gas laws, ideal gas equation, उसके बाद deviation from the ideal gas behaviour, यानी कि काइनेटिक थियरी ऑफ गैसेज जो आपने पहले पढ़ी है, उसके ऊपर गैसेस के जो जो प्रॉपर्टीज़ है, जो आइडियली गैसेस शो करना चाहिए, आइडियल गैस शो करना चाहिए, उससे deviation from the ideal gas behaviour, वो सारे देखेंगे. और उसके बाद लास्ट में लिक्विड स्टेट देखेंगे. लिक्विड स्टेट में ज़्यादा कुछ तो है नहीं, ज़्यादा फोकस दिया गया है गैशियस स्टेट पे, ठीक है. और सॉलिड स्टेट जैसे मैंने पहले ही बताया, solid state you will learn in the class 12th का चैप्टर सॉलिड स्टेट, पहला chapter from the physical chemistry class 12, that will be the solid state, ठीक है. तो अभी के लिए let's first of all start with the introduction. तो इंट्रोडक्शन में क्या देखेंगे कि solids and liquids and gases का मतलब क्या है. आपको पता है, आपने बहुत बार पहले भी स्कूल में पढ़ा है कि solids and liquids and gases are the three physical states of matter. तो सबसे पहले देखते हैं उनमें फ़र्क क्या है या फिर how they are interconvertible. हमको ये पता है कि solid, liquids and gases are interconvertible, यानी कि एक दूसरे में कन्वर्ट किए जा सकते हैं. तो उसमें कुछ प्रोसेसेस है, उसके पहले नाम देखेंगे, उसके बाद let's start with the differences in between these three states of matter. तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे आइस, पानी मतलब बर्फ, पानी और स्टीम, वाटर वेपर, उसका एक यहाँ पे इमेज आपको दिया है, तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा. आइस यानी कि बर्फ पानी का सॉलिड स्टेट है, यानी कि liquid water is the liquid state and steam या फिर water vapour is the gaseous state of the water, right. तो water can exist in all the three states at different temperatures and conditions, right. तो let's see how to interconvert these three states into each other. तो मैं यहाँ पे बर्फ, पानी या वाटर वेपर ना लिखते, I will write down solid, liquids and gases, ठीक है. सॉलिड के लिए I will use the abbreviation S, ठीक है. सॉलिड के लिए I will use the abbreviation S, ठीक है. Solid can be converted to the liquid, right. Solid can be converted to liquid. इस प्रोसेस को हम लोग मेल्टिंग बोलते हैं. What this process is called as? This process is called as melting. Liquid can be converted to gases, है ना. Liquid can be converted to gases. इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? बॉइलिंग बोलते हैं, है ना. This process is called as boiling. Again we can come reverse also, gases can be converted to liquid. Yes, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं बच्चों, बताइए? कंडेंसेशन, है ना. This process is called as condensation, right. Liquid to gas to liquid, उल्टा, is called as condensation. And again we can convert the liquid to gas as well. This process is called as freezing, है ना. This process is called as freezing. तो ये सारे प्रोसेसेस हमने देखे थे.
इसके अलावा कुछ ऐसे भी प्रोसेसेस है जैसे कि we can convert the solid into gases directly, है ना, गैसेस डायरेक्टली, और we can also convert the gases into solid directly, है ना, without going through the liquid state, है ना। इन प्रोसेसेस को बोला जाता है the sublimation and deposition, right. तो ये सारे नाम हमने पहले इसके पहले भी पढ़े हैं, राइट। तो this is the differences या फिर these are the processes in which we can convert the one state into the another, right. Sublimation and या फिर deposition, sublimation and deposition, these are the two different things. Sublimation का एक एग्जाम्पल आपको बताती हूँ जहाँ पे solid is converted to the gas directly. एक बहुत ही कॉमन सा एग्जाम्पल है, जैसे कि आप कैम्फर देखते हो, है ना, कैम्फर म्हणजे कापूर, है ना, कॅम्फर म्हणजे कापूर. आपण कापूर वापरतो देवाच्या पुढे किंवा मेडिसिनल यूज पण आहेत कापुराचे. तर हा कापूर काय असतो, कापूर, यस, इस प्रोसेस को सब्लिमेशन बोला जाता है एंड the उल्टा gas to solid is the deposition, ठीक है। येस, तो कापराचा एक्झाम्पल किंवा कॅम्फरचा एक्झाम्पल तुम्हाला देते, किंवा इथे नॅफ्थॅलिनचं पण एक्झाम्पल आपण लिहू शकतो. तर हा कापूर किंवा नॅफ्थॅलिन, नॅफ्थॅलिन म्हणजे डांबर गोळी, है ना, जो हम लोग इंसेक्ट रिपेलेंट करके यूज करते हैं, नॅप्थॉल बॉल्स, है ना. तर ती नॅफ्थॅलिन किंवा कॅम्फरचे एक्झाम्पल आपण इथे बघूया. ते सॉलिड असतात. आपण जेव्हा नॅफ्थॅलिन फॉर अन एक्झाम्पल आपण कपाटामध्ये ठेवतो, बॅगेमध्ये ठेवतो, है ना, पुस्तकांच्या कपाटामध्ये मोस्टली ठेवतो, जिथे इन्सेक्ट किंवा फंगस यायचे चान्सेस असतात. तर नॅफ्थॅलिन काय करतं, ते त्यांना रिपेल करतं, है ना, नॅफ्थॅलिन उनको हटाता है, है ना, डिस्ट्रॉय करता है, किल करता है. तो उस नैफ्थलीन का छोटा ये प्लेट होता है, वो आप जहाँ पे भी रखोगे वहाँ पे वो वहीं पे छोटा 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 होता जाता है, राइट। लेकिन वहाँ पे कभी भी आपको नैफ्थलीन के वो नैफ्थॉल बॉल के नीचे लिक्विड नहीं दिखाई देता, राइट, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, सब्लिमेशन होता है, conversion of the gas solid substance into the gaseous directly, gaseous state directly takes place without passing through the liquid state. Camphor का भी वैसा ही है. कापराची जर गोळी आपण गणपतीमध्ये गौरीमध्ये पूजेला आरतीला कापूर वापरतो, कॅम्फर वापरतो, राईट. तो कापूर जर तुम्ही चुकून त्या कापराची डब्बी, कैम्फर का डिब्बी खुला रख दिया, खुला छोड़ दिया, आपको ऑब्जर्व करेंगे कि कुछ दिन बाद वो उसमें जो कैम्फर था उसका साइज कम होता जाएगा, राइट. लेकिन वहाँ पे कोई भी लिक्विड आपको ऑब्जर्व नहीं किया जाएगा. That is called as the sublimation, right. And exact opposite is the deposition process, right. तो ये सारे प्रोसेसेस क्या इंडिकेट करते हैं बच्चों, कि all these physical states can be inter converted into each other, बराबर.
अब इसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, इसके बाद हम लोग इन तीनों प्रोसेस, तीनों states of matter का डिफरेंसेस देखेंगे वन बाय वन, राइट। तो let's start with the microscopic view. Microscopic view का मतलब क्या है कि उनका जब हम लोग फॉर एन एग्जांपल सॉलिड हो या लिक्विड हो या फिर गैस हो, उसको किसी भी माइक्रोस्कोप के अंडर या फिर not a microscope, actually it is the X-ray diffractometer XRD, ठीक है। XRD के अंडर ये सारे मटेरियल अगर हम लोग देखते हैं तो उनका actual shape and size we can observe, right. तो अगर मान लो सॉलिड, लिक्विड्स और गैसेस का शेप देखो तो उनका हमको मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट दिखाई देगा, है ना। We will be able to see the molecular arrangement. तो यहाँ पे उसका मैं आपको अरेंजमेंट दिखा रही हूँ। फॉर the understanding purpose मैं मॉलिक्यूल्स को या फिर पार्टिकल्स को बड़ा दिखा रही हूँ, लेकिन हमको पता है कि इतने बड़े तो पार्टिकल्स होते नहीं, वो हमारे आंखों को दिखते नहीं, right, they are not visible to our eyes. लेकिन फिर भी फॉर the understanding purpose मैं यहाँ पे ऐसा दिखा रही हूँ। देखो, तो अगर मैं सॉलिड को ड्रॉ करूँ तो सॉलिड का जो पार्टिकल का अरेंजमेंट होता है वो बहुत ही यूनिफॉर्म होता है, बहुत ही यूनिफॉर्म होता है। देखिए एक के ऊपर एक एकदम अच्छे से लेयर क्या करेंगे, बैठेंगे, है ना। लेयर क्या करते हैं, एक के ऊपर एक बैठे जाते हैं ऐसे, है ना। इसको क्या बोला जाता है, this is called as a definite arrangement of particle, है ना, रेगुलर और definite arrangement of particles. Solid में क्या देखा जाता है, जो पार्टिकल्स होते हैं उनमें बहुत डिसिप्लिन होता है, उनमें क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा डिसिप्लिन होता है। तो इस डिसिप्लिन की <coughs> वजह से उनके पार्टिकल्स एक डेफिनाइट या फिर रेगुलर अरेंजमेंट में बैठते हैं, है ना, रेगुलर अरेंजमेंट, ठीक है। अब देखो लिक्विड की बात करते हैं। लिक्विड के लिए जैसे मान लो अगर मैं कोई भी एक कंटेनर ले लूँ, क्योंकि हमको पता है लिक्विड कंटेनर में रखा जाता है, अदरवाइज वो क्या होते, वो फ्लूइडिटी की वजह से वो एक जगह पे नहीं रुक पाते, राइट। तो जैसे मान लो ये मैंने एक कंटेनर लिया है, तो इसमें लिक्विड्स कैसे होंगे, उनमें थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस होगा उनके पार्टिकल्स में एज कम्पेयर टू सॉलिड्स, उनमें थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस होगा। लेकिन अगर मैं गैसेस की बात करूँ, गैसेस के बारे में मुझे ये पता है कि गैसेस में जो पार्टिकल्स होते हैं उनका जो अरेंजमेंट होता है वो बहुत ही ज़्यादा इनडेफिनाइट होता है, इर्रेगुलर होता है ना, बहुत ही ज़्यादा इनडेफिनाइट होता है, इर्रेगुलर होता है। तो जैसे मान लो ऐसे कि मैं एक बलून ले रही हूँ, क्योंकि गैसेस हमको पता है they can not present और या फिर they can not acquire the get their own volume. उनका वॉल्यूम क्या होता है, जिस कंटेनर में या फिर जिस वेसल में वो है उसका वॉल्यूम वो अक्वायर कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो गैसेस के बारे में उनका जो अरेंजमेंट है that is very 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 random, है ना, it is very random, बराबर। तो ये क्या इंडिकेट करता है बच्चों, ये इंडिकेट करता है उनका अरेंजमेंट, है ना, उनका regularity in the arrangement. Solid में बहुत ही ज़्यादा रेगुलरिटी है। इसके अकॉर्डिंग हम लोग मीन एटॉमिक और मोलिकुलर सेपरेशन, मतलब एटम्स या मॉलिक्यूल के बीच में का जो सेपरेशन है वो देख सकते हैं। In case of solids it is 3 angstrom, in case of solid it is 3 angstrom, in case of liquids it is 3 to 5 to 10 angstrom, ठीक है, and in case of gases it is 5 angstrom, ठीक है। तो this is the mean atomic या फिर molecular separation between the solid, liquids and gases. उसके बाद let's see the arrangement of particles. Particles ये वर्ड यूज किया जाएगा क्योंकि कुछ सब्सटेंसेस में एटम ये पार्टिकल होगा, कुछ में मॉलिक्यूल्स। यानी कि अगर मैं वाटर की बात करूं, वाटर में मॉलिक्यूल is the particle, है ना। लेकिन अगर मैं किसी भी मेटल की बात करूं, है ना, जैसे गोल्ड मेटल का कोई भी ऑर्नामेंट, तो उसमें क्या है, एटम है, बराबर, एटम है। तो इसलिए अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स यहाँ पे क्या है, रेगुलर या फिर डेफिनाइट अरेंजमेंट, है ना, रेगुलर एंड डेफिनाइट अरेंजमेंट है, है ना, रेगुलर एंड डेफिनाइट अरेंजमेंट है। यहाँ पे क्या है, less regular than solids, है ना, सॉलिड से थोड़ा कम रेगुलर है, थोड़ा सा कम रेगुलर। लेकिन गैसेस में क्या है, गैसेस में क्या है, इर्रेगुलर, इर्रेगुलर या फिर इनडेफिनाइट अरेंजमेंट, है ना। सबसे ज़्यादा इर्रेगुलर अरेंजमेंट किस में दिखाई देता है हमको बच्चों, गैसेस में, है ना, इसलिए तो उनका अरेंजमेंट ऐसा होता है, बराबर। इसके इनका अरेंजमेंट कैसा होता है, एकदम इनडेफिनाइट, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं मूवमेंट ऑफ the particle. देखो अब सॉलिड्स में पार्टिकल बहुत अच्छे से पैक किए गए हैं, है ना, अच्छे से पैक किए गए हैं, तो जाहिर है कि उनका movement is very impossible, right. तो सॉलिड्स के बारे में पार्टिकल का मूवमेंट ऑलमोस्ट क्या मान सकते हैं, ना के बराबर, है ना। तो negligible, I will write down. Negligible क्यों लिखा है मैंने यहाँ पे, क्योंकि समटाइम्स the solid के particle can vibrate along their mean position, है ना, उसी जगह में वो वाइब्रेट कर सकते हैं कभी कभी, right, if some energy is provided to them. So इसलिए मैं निग्लिजिबल लिख रही हूँ for the solids. Why negligible? Because उनका पैकिंग बहुत ही डेफिनाइट होता है, अच्छा होता है ना, और उन पार्टिकल्स के बीच में बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होता है, ठीक है। अब लिक्विड्स के बारे में देखो, लिक्विड्स के बारे में they can move a little, है ना। तो हमको यहाँ पे क्या दिखाई देता है, लिटिल मूवमेंट, है ना। जैसे कि मान लो, ऐसे मान लो कि मैंने क्या किया, मैंने पानी का ग्लास लिया, उसमें का जो पानी है मैंने फ्लोर पे फैला दिया, तो वो पानी एक जगह पे रुकेगा क्या, जैसा ग्लास का शेप था? नो, वो पानी फैलेगा, है ना। उसको बोला जाता है फ्लूइडिटी, है ना। तो वो फ्लूइडिटी किसकी वजह से आता है, मूवमेंट ऑफ the particle, बराबर, ठीक है। और उसके बाद गैसेस के बारे में तो हमको पता है उनका बहुत ही ज़्यादा मूवमेंट होता है। वो इस मूवमेंट को क्या बोला जाता है, रैंडम मूवमेंट, है ना। रैंडम मूवमेंट मतलब बहुत ज़्यादा मूवमेंट, बहुत ज़्यादा मूवमेंट, है ना। पार्टिकल्स लूजली बाउंड होते हैं एक दूसरे को, तो बहुत ज़्यादा मूवमेंट दिखाई देता है। ओके, चलो अब इसके बाद देखते हैं शेप एंड वॉल्यूम। तो सॉलिड्स के बारे में हमको पता है कि they have definite shape, है ना, they have definite shape and definite volume, है ना, definite shape and definite volume. क्यों होता है? क्योंकि उनके पार्टिकल का अरेंजमेंट अच्छा होता है ना, कॉम्पैक्ट होता है, definite shape and definite volume. Solids का अपना खुद का वॉल्यूम और शेप होता है, राइट। अब देखो, अब देखते हैं लिक्विड के बारे में। लिक्विड्स को शेप नहीं होता लेकिन डेफिनाइट वॉल्यूम जरूर होता है ना। लिक्विड्स को शेप होता है क्या? शेप नहीं होता, लेकिन वॉल्यूम होता है जिसमें हम लोग उसको प्लेस करेंगे उसका वो वॉल्यूम एक्वायर कर सकता है, राइट। लेकिन सॉलिड गैसेस का no definite shape and volume, है ना, no definite shape and volume, बराबर, no definite shape and volume for the gases, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस। इंटरमोलिकुलर फोर्सेस का मतलब क्या है? इंटर यानी के दो लोगों के बीच में, इंटरमोलिकुलर, मॉलिक्यूलर मतलब दो मॉलिक्यूल्स के बीच में का जो फोर्स है उसके बारे में देखेंगे। सॉलिड्स के बीच में, पार्टिकल्स के बीच में बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होता है, तो ये है स्ट्रॉन्गेस्ट इंटरमोलिकुलर फोर्सेस, है ना, ये है स्ट्रॉन्गेस्ट इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। उसके बाद लिक्विड्स में आता है स्ट्रॉन्ग, है ना, और यहाँ पे आता है वीकेस्ट। यहाँ पे क्या आता है? Weakest intermolecular forces for the gases. उसके बाद देखते हैं effect of small change in temperature. Change in temperature के बारे में बात करेंगे। देखो अब सॉलिड्स के बारे में मैंने आपको क्या बताया, पार्टिकल्स के बीच में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्शन होता है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होता है ना। इसलिए अगर मैं थोड़ा स्मॉल चेंज इन टेम्परेचर करूँ तो उसका सॉलिड्स पे ज़्यादा असर नहीं होगा, है ना। तो there is no effect No effect, no effect of temperature on the solids. In case of liquids there is less little effect, ठीक है, little effect of the effect of temperature on the solid liquids. लेकिन गैसेस के बारे में आप अगर उनको गर्म करो, है ना, थोड़े से भी टेम्परेचर बढ़ाओ तो इन that case gases को बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे हम लोग, स्ट्रॉन्ग इफेक्ट, है ना, स्ट्रॉन्ग इफेक्ट हो जाएगा ऑन the gases, बराबर, टेम्परेचर का। अब देखिए next is compression and expansion. Compression का मतलब है प्रेस करना, वॉल्यूम को कम करना। एक्सपांशन का मतलब है एक्सपांड करना, वॉल्यूम को बढ़ाना, राइट। तो सॉलिड्स को वैसा कुछ कर सकते हैं क्या? नो, सॉलिड्स are incompressible, है ना, सॉलिड्स are incompressible मतलब उसको कॉम्प्रेस नहीं कर सकते, incompressible and can not be expanded, solid को नहीं कर सकते, है ना, वो नहीं दिखाते। यहाँ पे जो लिक्विड्स होते हैं वो लिटिल कॉम्प्रेशन एंड एक्सपांशन दिखाते हैं, लेकिन gases are highly compressible and highly expandable, ठीक है। So gases are highly compressible and expandable, ठीक है। तो ये हो गए कुछ प्रॉपर्टीज, 7 प्रॉपर्टी दिए गए हैं for the differences in between solid, liquids and gaseous state, ठीक है। तो ये हो गया आपका readymade answer for the board का पेपर, ठीक है। बोर्ड के पेपर में ऐसे वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, differentiate between the solid, liquids and gases, ठीक है। आप नीचे एक और पॉइंट ऐड कर सकते हैं, एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं, right. You can write down the examples of solid, liquids and gases, ठीक है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वाला टॉपिक देखेंगे in this chapter, that is the intermolecular forces, ठीक है। अब देखो इंटरमोलिकुलर, इंटर यानी कि in between the two molecules जो फोर्स होता है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो ये समझने के लिए आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देती हूँ, ठीक है। जैसे मान लो मुझे पानी पीना है, मुझे प्यास लगी है, बराबर। तो मान लो कि मेरे पास है water vapour, I don't have the liquid water, मेरे पास है वाटर वेपर, है ना। तो क्या मैं वाटर वेपर पी सकती हूँ? Can I drink that water vapour? No, I can not drink, right. ऐसा क्यों है? क्योंकि वाटर वेपर जो होते हैं उनको हम लोग पकड़ नहीं सकते, वो क्या होते हैं, रैंडम होते हैं। वाटर वेपर यानी कि गैसेस में मॉलिक्यूल जो होते हैं वो बहुत ही <coughs> रैंडम होते हैं, भागते रहते हैं ना, तो भागते हैं तो पकड़ नहीं सकते, <coughs> उनको हम लोग पकड़ नहीं सकते, इसलिए पानी नहीं पी सकते in the form of the gaseous state. Liquid को हम लोग पी सकते <coughs> सॉरी, सॉरी, तो लिक्विड्स को हम लोग पी सकते हैं। क्यों पी सकते हैं? क्योंकि लिक्विड्स में जो मॉलिक्यूल होते हैं वो एक दूसरे से बंधे हुए होते हैं, तो हम लोग ग्लास में पानी ले सकते हैं और उसको पी सकते हैं, राइट। तो ये क्यों होता है? ये होता है due to the intermolecular forces of attraction, बराबर। पानी के बारे में या फिर सॉलिड्स के बारे में, उनके पार्टिकल्स के बीच में बहुत अच्छा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है इंटरमोलिकुलर, उसको हम लोग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस बोलते हैं। अलग अलग टाइप के इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होते हैं, वन बाय वन हम लोग वो सारे फोर्सेस डिटेल में पढ़ेंगे, राइट। तो what are the intermolecular forces? They are the forces in between the particles of the states of matter, बराबर। वन बाय वन हम लोग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस देखेंगे। सबसे पहला है डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन, ठीक है। डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन समझने के लिए सबसे पहले मैं आपको डाइपोल का मतलब क्या है वो समझाती हूँ, ठीक है। Let's learn what is the meaning of a dipole, ठीक है। फिर इसके बाद फिर से इस पेज पे आएंगे तो what is the meaning of dipole वो हम लोग देखेंगे यहाँ पे। सो डाइपोल समझने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए the meaning of this word polar covalent bond, ठीक है, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड। तो सबसे पहले तो कोवैलेंट बॉन्ड क्या होता है? The bond form between the atoms by sharing of an electrons, है ना। अगर शेयरिंग से बॉन्ड फॉर्म होता है that is the covalent bond, है ना। तो जैसे मान लो मेरे पास दो तरह के बॉन्ड्स है, थोड़ा कॉन्सेंट्रेट करो अच्छे से। मेरे पास दो तरह के बॉन्ड्स है, ए और ए के बीच में, ठीक है, ए एक एटम है और दूसरा एक बॉन्ड है ए और बी के बीच में, है ना। दूसरा बॉन्ड किसके बीच में है? ए और बी के बीच में। ये दो तरह के मेरे पास बॉन्ड्स है, ठीक है। अब देखो इन दोनों में क्या फर्क है? ए और ए ये बॉन्ड है सेम एटम्स के बीच में, ए और बी ये बॉन्ड है डिफरेंट एटम्स के बीच में, बराबर। हमेशा याद रखिए chemistry में जब भी हम लोग एक लाइन ड्रॉ करते हैं उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? दो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब देखो ये दो इलेक्ट्रॉन्स यानी कि ऐसा मान लो रस्सी है, राइट, और यहाँ पे रस्सी खेच खेला जा रहा है ना, रस्सी खेच खेला जा रहा है। ए और ए दोनों सेम ही एटम है तो दोनों का पावर क्या हो जाएगा? सेम है, है ना। उन दोनों के बीच में अगर मैंने रस्सी खेच लगवाया तो ना इलेक्ट्रॉन्स ए के एक साइड में जाएंगे ना राइट हैंड साइड में जाएंगे, है ना, क्योंकि दोनों का पावर सेम है तो वहां पे ही रहेंगे, बराबर। लेकिन अगर मैं ए और बी के बीच में रस्सी खेच लगाऊं, मान लो बी बहुत स्ट्रांग है तो इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे? बी की ओर जाएंगे, बराबर। यहाँ पे ये जो बी होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है, वो क्या करता है? इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है, है ना। अब ये जो स्ट्रेंथ है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोनिगेटिविटी। इस पावर को क्या बोलते हैं?
इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, बराबर, जिसको EN करके भी एब्रीवेशन दिया जाता है, है ना। तो electronegativity of B is greater than electronegativity of A, ठीक है, ऐसा मान लो। इसलिए B की पावर ज़्यादा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करना, जो बॉन्ड में है, जो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड के अंदर होते हैं उनको अट्रैक्ट करने की पावर को बोला जाता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो B क्या है, बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसलिए वो क्या करेगा, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचेगा। इसकी वजह से क्या होगा, देखिए, इसकी वजह से B के ऊपर डेल्टा माइनस, यानी कि डेल्टा माइनस का मतलब होता है पार्शियल, पार्शियल का मतलब होता है वेरी स्मॉल, नेगेटिव चार्ज आएगा, है ना। क्यों आएगा पार्शियल, क्यों आएगा? क्योंकि बॉन्ड पूरी तरह से टूटा नहीं है, रस्सी के जस्ट खेल रहे जिसमें रस्सी जस्ट बी की ओर शिफ्ट हो गया है ना। और ए पे आएगा डेल्टा पॉजिटिव, डेल्टा यानी कि बहुत स्मॉल, जब भी बहुत स्मॉल होता है डेल्टा सिंबल यूज किया जाता है, तो उसका मतलब क्या हो गया, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, बराबर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, है ना। तो देखो यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव दो अलग अलग पोल्स क्रिएट हुए हैं, है ना। Two poles with the opposite charge are created, two poles with opposite charge are created in the molecule. किसकी वजह से? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से, है ना, आर क्रिएटेड. ऐसे मॉलिक्यूल्स को जिनमें two poles with the opposite charge create होते हैं उनको बोला जाता है पोलर मॉलिक्यूल्स, है ना। उनको क्या बोला जाता है? Polar molecules. और जो बॉन्ड उनमें प्रेजेंट होता है उसको बोला जाता है पोलर कोवैलेंट बॉन्ड, ठीक है। जो बॉन्ड उनमें प्रेजेंट होता है that is called as a polar covalent bond, ठीक है। तो ये ए और बी के बॉन्ड बीच में जो है that is the polar covalent bond, और ए और ए ये जो बॉन्ड है जिसमें no any poles are created that is the non polar covalent bond, और ए और बी के बीच में क्या है, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड, बराबर। तो यहाँ पे पोलर बॉन्ड में दो पोल्स क्रिएट हुए हैं, दो के लिए मैं डाई ये सिंबल यूज करूंगी, है ना, डाई, इसलिए मैं यहाँ पे क्या बोलूंगी, यहाँ पे इस मॉलिक्यूल में डाइपोल मोमेंट है, ठीक है, क्या है, डाइपोल मोमेंट। अब डाइपोल मोमेंट का मतलब समझ में आ गया आपको। यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से इस मॉलिक्यूल में पोलैरिटी क्रिएट हो गई, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड बन गया, और जिसको हम लोग किससे मेजर करते हैं, बाय the dipole moment, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया what is the polar molecule, what is Polar covalent bond and what is the dipole moment. Electronegativity difference की वजह से हमको यहाँ पे ये चीज़ देखने को मिलती है, बराबर। अब देखते हैं डायपोल डायपोल इंटरेक्शन। डायपोल तो समझ में आ गया आपका, तो इस वाले इंटरेक्शन में डायपोल डायपोल यानी कि दो डायपोल एक दूसरे के सामने आ जाएंगे तो हमको क्या मिलेगा, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन। इसके लिए हम लोग एक सिंपल सा एग्जांपल देखते हैं HCl का, ठीक है, HCl का, ठीक है। तो HCl के दो तीन मॉलिक्यूल्स में ऐसे अरेंज करूंगी, ठीक है, देखिए ऐसे, और यहाँ पे लास्ट is like this, ठीक है। तो HCl के मॉलिक्यूल्स मैंने ऐसे अरेंज कर दिए हैं। HCl में मुझे पता है hydrogen is electropositive, chlorine is electronegative. Chlorine अपनी तरफ बॉन्ड खींच लेगा तो क्लोरीन पे क्या आ जाएगा, क्लोरीन पे आ जाएगा minus charge, delta minus, hydrogen पे आ जाएगा प्लस चार्ज, बराबर, ठीक है, समझ में आ गया आपको। अब देखिए यहाँ पे मैंने इन मॉलिक्यूल्स को इस तरह से क्यों अरेंज कर लिया है, ये एक डाइपोल है, एक मॉलिक्यूल यानी कि एक डाइपोल, ठीक है, एक मॉलिक्यूल यानी कि एक डाइपोल, ठीक है। तो उस डाइपोल को मैं पिंक कलर से सर्कल करती हूँ, राइट। एक डाइपोल ये अगर दूसरे डाइपोल के सामने आता है इस तरह से कि उसका नेगेटिव और पॉजिटिव वो दोनों एक दूसरे के सामने है, पास है। सिमिलरली यहाँ पे देखिए ये नेगेटिव ये positive, again negative positive, again negative positive, दो मॉलिक्यूल्स के बीच में positive negative positive negative. Opposite charges of this dipoles are in front of each other या फिर नियर टू ईच अदर, बराबर, they are near to each other, इसलिए इन मॉलिक्यूल्स में क्या आ जाएगा, अट्रैक्शन आ जाएगा, है ना। देखिए इस वाले HCl का ये नेगेटिव, दूसरे HCl का पॉजिटिव, दोनों एक दूसरे के सामने आ रहे हैं, तो ऑपोजिट चार्जेस में क्या होता है, अट्रैक्शन होता है। तो डायपोल में भी क्या आ जाएगा, अट्रैक्शन आएगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डायपोल डायपोल इंटरैक्शन, ठीक है। तो ये है डायपोल डायपोल इंटरैक्शन, HCl उसका बेस्टेस्ट या फिर सिंपलेस्ट एग्जाम्पल है। सिमिलरली अपन ICl, HBr, HI ये सारे एग्जाम्पल यहाँ पे लिख सकते हैं, राइट। तो पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो डायपोल डायपोल फोर्सेस होते हैं due to electrostatic interaction are called as the dipole dipole interactions, ठीक है। अब देखिए ये जो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है ये क्या है, ये है इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन, है ना, यानी कि दो मॉलिक्यूल्स के बीच में का फोर्सेस, उसका फर्क क्या पड़ेगा या फिर what will be the effect of this forces on the physical property. जैसे मान लो मैं डिस्कस कर रही हूँ मेल्टिंग पॉइंट या फिर बॉइलिंग पॉइंट।
है ना। ये एक फिजिकल प्रॉपर्टी है। मेल्टिंग या फिर बॉइलिंग में क्या होता है बच्चों, हम लोग जब भी मैं जैसे कि पानी को बॉईल कर रही हूँ, है ना, वाटर I am boiling, तो क्या होता है, वो लिक्विड होता है, वाटर के बीच में इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होते हैं। तो क्या होता है, जब मैं उसको बॉईल करती हूँ, बॉईल करने के बाद इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ब्रेक होते हैं, है ना, और water liquid gas converted to vapour. Vapour में कोई भी फोर्सेस नहीं होते ज़्यादा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, बॉइलिंग के लिए या फिर लिक्विड को बॉईल करने के लिए, सॉलिड को मेल्ट करने के लिए इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ब्रेक करते हैं। तो जितना स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होंगे उतना ज़्यादा अपने को क्या करना पड़ेगा, बॉईल करने के लिए ज़्यादा गर्म करना पड़ेगा, ज़्यादा एनर्जी लगाना पड़ेगा, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो stronger the dipole dipole interaction, greater will be the boiling point of the substance. वही चीज़ यहाँ पे इस टेबल में दिखाई दी है। तो there are different substances, like first substance is the propane. <clears throat> Propane में सिर्फ एक टाइप का बॉन्ड है, that is the carbon hydrogen, जो एक नॉन पोलर बॉन्ड है। क्यों? क्योंकि कार्बन और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑलमोस्ट सेम है, तो इसलिए कोई भी डिफरेंस नहीं है, तो ये नॉन पोलर बॉन्ड हो गया। तो नॉन पोलर है मतलब डाइपोल मोमेंट क्या होगा, बहुत ही कम होगा, है ना। 0.1 is a dipole moment, boiling point is 231। उसके नीचे देखिए ये है डाईमिथाइल ईथर, जिसमें कार्बन हाइड्रोजन के अलावा कार्बन और ऑक्सीजन ये भी बॉन्ड है। कार्बन ऑक्सीजन ये बॉन्ड कैसा है, पोलर बॉन्ड है। तो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड पोलर है करके उसमें क्या आ जाएगा, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन आ जाएगा, इसलिए उसका बॉइलिंग पॉइंट देखिए it is 248 degree Celsius kelvin. उसके बाद देखिए CH3Cl chloromethane, जिसमें कार्बन हाइड्रोजन के साथ साथ कार्बन क्लोरीन ये एक बॉन्ड है जो कि एक पोलर बॉन्ड है, जिसकी वजह से बॉइलिंग पॉइंट हो गया 249। जिसके बाद last is the CH3CN। CH3CN में CH और CC और CN ये बॉन्ड है, जिसमें CN ये क्या है, पोलर बॉन्ड है, है ना, जिसका पोलैरिटी बाकी CO और COCl से ज़्यादा अच्छा है करके उसमें कितना बॉइलिंग पॉइंट है, 355 डिग्री, 355 केल्विन। तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा जैसे ही आपका बॉन्ड का पोलैरिटी यानी कि डाइपोल मोमेंट बढ़ता है, जो कि कैपिटल डी से डिनोट किया जाता है, तो उसके ही साथ साथ आपके बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट, ये सारे प्रॉपर्टीज क्या होते हैं, बढ़ते जाते हैं। ठीक है, तो ये हो गया पहला intermolecular force of attraction, that is the dipole dipole attraction. दूसरा वाला देखते हैं, that is the ion dipole interaction. इसमें क्या होगा, आयन क्या हो सकता है, आयन पॉजिटिवली चार्ज हो सकता है यानी कि कैटायन, या फिर आयन नेगेटिवली चार्ज हो सकता है एनायन, है ना। तो ये होगा कैटायन एंड एनायन। कैटायन और एनायन के बीच में एक्चुअल चार्ज प्रेजेंस होते हैं ना। जैसे कि मान लो मैंने कैटायन लिया है जो है Na+ ion, है ना, इसके ऊपर प्लस चार्ज है। अगर मैं इसको डाइपोल के साथ, आयन प्लस डाइपोल, आयन प्लस डायपोल के साथ अगर मैं इसको इसके पास लाऊं, है ना, जैसे मान लो Na+ को मैं पानी के सामने लाऊं, ठीक है, तो पानी में H2O क्या होता है पानी का स्ट्रक्चर, जैसे मान लो मैंने पानी का स्ट्रक्चर ऐसे ड्रॉ किया, तो पानी में हाइड्रोजन होता है प्लस और ऑक्सीजन होता है माइनस, बराबर। तो यहाँ पे सोडियम का पॉजिटिव और ऑक्सीजन का डेल्टा माइनस, ये दोनों एक दूसरे के सामने आ जाएंगे तो हमको क्या मिलेगा, आयन डायपोल इंटरेक्शन, है ना, आयन डायपोल इंटरेक्शन, जिसका एक एग्जांपल है सोडियम और पानी का बॉन्ड, बराबर। तो यहाँ पे sodium is the cation and the पानी is the dipole. उसके बाद नेक्स्ट वाला देखेंगे dipole and induced dipole interaction, ठीक है। देखो तो पहले तो एक डायपोल लेंगे, कोई भी डायपोल लेंगे, दूसरा क्या लेंगे, एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल लेंगे। तो आप बोलोगे मैम नॉन पोलर में तो कोई डायपोल ही होता नहीं, तो उसमें कैसे फिर इंटरेक्शन देखने को मिलेगा? होता है। उसका एक एग्जाम्पल आपको मैं बता दूं। देखो जैसे मान लो मैं बेंजीन की बात कर रही हूँ, ठीक है, बेंजीन की बात कर रही हूँ, तो उस बेंजीन का फार्मूला क्या होता है, C6H6, है ना, बेंजीन is the C6H6। उसमें कार्बन टू हाइड्रोजन, ये कौन सा वाला बॉन्ड है, नॉन पोलर बॉन्ड है ना, ये कौन सा वाला बॉन्ड है, नॉन पोलर बॉन्ड है। तो आइडियली उसमें कोई भी इंटरेक्शन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इस बेंजीन को अगर मैं किसी पोलर मॉलिक्यूल के सामने लाऊं, जैसे मान लो मैंने अमोनिया के सामने उसको लाया या फिर अमोनिया के साथ मिक्स कर दिया। अमोनिया के बारे में मुझे क्या पता है, अमोनिया में 3 हाइड्रोजन्स होते हैं, नाइट्रोजन के साथ जुड़े हुए हैं। नाइट्रोजन पे आता है डेल्टा माइनस चार्ज और हाइड्रोजन पे क्या आता है, डेल्टा प्लस चार्ज, बराबर। तो अमोनिया कैसा मॉलिक्यूल है, जिसमें N2H bond है, तो ये एक पोलर मॉलिक्यूल है, बराबर। तो अगर किसी भी पोलर और नॉन पोलर को मैं साथ में लाऊं तो इस पोलर की संगत की वजह से, है ना, संगति ने तो मॉलिक्यूल क्या होता है ना, संगत की वजह से वो बिगड़ जाता है। तो अमोनिया के संगत की वजह से बेंजीन में डायपोल इंड्यूस होता है। इंड्यूस शब्द का अर्थ क्या है, काहीतरी नव्याने तैयार होने, है ना, मतलब वो पहले नहीं था, वो अमोनिया के संगत की वजह से उसमें इंड्यूस हो गया है ना, नया उसमें कुछ तो चीज आ गया, that is the induced dipole, ठीक है, पहले नहीं था बाद में आ गया है ना, इंड्यूस हो गया। तो देखिए अमोनिया का नाइट्रोजन और carbon of benzene will be positive, उनके बीच में अट्रैक्शन जो होगा that will be called as the dipole induced dipole interaction, बराबर।
उसके बाद लास्ट वाला देखते हैं, उसको बोला जाता है लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस, ठीक है। सबसे पहले तो इसको लंदन फोर्सेस क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये एक फ्रिट्ज लंदन साइंटिस्ट का नाम है, इसने डिस्कवर किए थे, इनके नाम के वजह से उनको क्या बोला जाता है? लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस, ठीक है। क्या बोला जाता है? London dispersion. ये होते हैं पूरे के पूरे नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में, पूरे के पूरे दोनों के दोनों क्या है? नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स है ना। तो देखो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स की अगर मैं बात करूं तो उनमें कोई भी अट्रैक्शन होना नहीं चाहिए ना आइडियली, लेकिन हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे अगर फिर से बेंजीन का ही एग्जांपल लेते हैं। बेंजीन का बॉटल आपने देखा होगा अपनी लैब में, या फिर टोल्यून का देखा होगा, जो कि सारे नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स है, राइट। अब उनका अगर नॉन पोलर होते और उनके बीच में कोई भी अट्रैक्शन नहीं होता, not even कोई भी, तो वो बॉटल में रखे पाते हम लोग उनको? नहीं ना, हम बॉटल में नहीं रख पाते लिक्विड के फॉर्म में, वो उड़ जाते हैं ना। अगर अट्रैक्शन ही नहीं है तो गैसेस के जैसे वो उड़ जाते, लेकिन हम लोग रख पाते हैं बेंजीन को, टोल्यून को लिक्विड फॉर्म में अपने बॉटल में, chemistry के लेबोरेटरी में। उसका मतलब उनमें कुछ ना कुछ तो अट्रैक्शन है। वो अट्रैक्शन क्या है देखिए, उसको बोला जाता है लंदन फोर्सेस। वो होते हैं नॉन पोलर के मॉलिक्यूल्स के बीच में। तो मान लो ये एक ऐसा नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, ठीक है। अब देखो हर एक मॉलिक्यूल में क्या होते हैं? एटम्स होते हैं, है ना। हर एक मॉलिक्यूल में क्या होते हैं? एटम्स होते हैं, जिसमें न्यूक्लियस होता है ना, जिसमें क्या होता है? न्यूक्लियस होता है और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, है ना। और क्या होता है? इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। न्यूक्लियस जो है वो होता है पॉजिटिवली चार्ज, क्योंकि उसमें प्रोटॉन्स होते हैं। इलेक्ट्रॉन जो है <coughs> वो होते हैं नेगेटिवली चार्ज, राइट। ये इस मॉलिक्यूल का, नॉन पोलर मॉलिक्यूल का सीन है, है ना, <coughs> जब वो अकेला है। जब वो दूसरे नॉन पोलर मॉलिक्यूल के साथ आएगा, <coughs> दो मॉलिक्यूल नॉन पोलर अगर एक दूसरे के साथ आएंगे तो क्या होगा, उसमें पोलैरिटी इंड्यूस होगा। कैसे होगा देखिए, या क्या होगा इसमें प्रोटॉन्स या फिर न्यूक्लियस एक साइड में रह जाएंगे, इलेक्ट्रॉन एक साइड में रह जाएंगे, है ना। तो ये हो गया डेल्टा पॉजिटिव, ये हो गया डेल्टा मेल, तो ये क्या हो गया, इंड्यूस्ड डायपोल हो गया, बराबर। ये क्या हो गया, इंड्यूस्ड डायपोल हो गया in the non polar molecule. जब भी दो नॉन पोलर मॉलिक्यूल एक दूसरे के सामने आते हैं तो उनमें ऐसे तरह से, इस तरह से क्या हो जाता है, डायपोल इंड्यूस हो जाता है, है ना। और फिर ऐसे डायपोल इंड्यूस डायपोल वाले मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या अट्रैक्शन, उसको क्या बोला जाता है, लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस। डिस्पर्शन क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, डिस्पर्शन ऑफ the charges, है ना। डिस्पर्शन यानी कि फैल रहे हैं, क्या चार्जेस क्या हो रहे हैं, फैल रहे, डिस्पर्स हो रहे हैं ना। पहले तो ऐसे थे लेकिन बाद में दो मॉलिक्यूल सब पास में आने के बाद चार्जेस डिस्पर्स हो रहे हैं, इसलिए उसको क्या बोला जाता है, लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस, जो किसके बीच में होते हैं, नॉन पोलर के बीच में, कंप्लीटली नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में। इसी का एक एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे। देखिए पहला फिगर है एन पेंटेन, जो भी एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, उसमें अगर वो लॉन्गर या फिर लेस कॉम्पैक्ट मॉलिक्यूल है तो उसका बॉइलिंग पॉइंट हो जाता है 309.4 केल्विन। लेकिन अगर मैं उसको कॉम्पैक्ट बनाऊँ, कॉम्पैक्टली उसको कंप्रेस करूँ, तो उसका बॉइलिंग पॉइंट हो जाता है 282.7 केल्विन। ठीक है, तो यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा ये जो लंदन फोर्सेस है ये सरफेस के ऊपर डिपेंड करते हैं। ठीक है, सरफेस के देखिए एन पेंटेन में आपको दिखाई देगा लॉन्गर चेन है, है ना, स्ट्रेट चेन है, तो सरफेस ज़्यादा है, बड़ा सरफेस है, सरफेस के ऊपर लंदन फोर्सेस बैठते हैं ना, तो जितना बड़ा सरफेस उतने लंदन फोर्सेस ज़्यादा। लंदन फोर्सेस को ही वैंडरवॉल फोर्सेस भी बोला जाता है, लंदन फोर्सेस ला वैंडरवॉल्स फोर्सेस पण म्हणलं जातं, दूसरा नाम है इसका वैंडरवॉल्स फोर्सेस। तो ये फोर्सेस किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, ये जो लंदन डिस्पर्शन फोर्स है ना, it is directly proportional to the SA surface area. जितना बड़ा सरफेस उतना लंदन फोर्सेस ज़्यादा और उतना बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है ना। एन पेंटेन में 5 ही कार्बन है लेकिन स्ट्रेट है तो उसका सरफेस ज़्यादा है। नियो पेंटेन में, नियो में क्या होता है, ब्रांचिंग होता है, उतने ही 5 ही कार्बन है लेकिन ब्रांच की वजह से सरफेस एरिया कम हो गया और हम लोगों का लंदन फोर्सेस ज़्यादा हो गए और बॉइलिंग पॉइंट क्या हो गया, लंदन फोर्सेस कम हो गए, बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो गया है ना। तो boiling point and London forces they are you can say they are directly proportional to each other. ठीक है, चलो तो ये हो गए intermolecular forces of attraction between the molecules. ठीक है, एक लास्ट वाला हम लोग देखेंगे इसके बाद, that is the hydrogen bonding. ठीक है, उसको बोला जाता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ठीक है, देखो अभी ये जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ये डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन के जैसा ही है। This is one of the type of the dipole dipole interaction only, just उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है। क्या है वो मॉडिफिकेशन, देखिए अगर हाइड्रोजन का बॉन्ड X के साथ है, ठीक है, X क्या है यहाँ पे, X can be fluorine, chlorine and sorry not chlorine, X can be fluorine, X can be oxygen और नाइट्रोजन। ठीक है, अगर X इन तीनों में से कोई है तो ये मॉलिक्यूल क्या दिखाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिखाते हैं। अगर आपके मॉलिक्यूल में HX bond हो, HX में X क्या होना चाहिए, F या फिर O या फिर N, fluorine या फिर ऑक्सीजन या फिर नाइट्रोजन। ये क्यों है, देखिए आपको मैंने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर बताया था पीरियोडिक टेबल के टाइम पे, आपको याद है क्या? देखिए पूरे के पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है F। F क्या है? राष्ट्रपति है। अब राष्ट्रपति है तो राष्ट्रपति को हम सब सैल्यूट करते हैं ना, तो F क्या हो गया? सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव। फिर उसके बाद आ जाएंगे अपने नरेंद्र मोदी जी, तो वो हो गए prime minister oxygen. Prime minister को सभी सैल्यूट करते हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर किनको सैल्यूट करता है? राष्ट्रपति को, है ना। और उसके बाद आता है होम मिनिस्टर नाइट्रोजन। नाइट्रोजन क्या करता है? ऑक्सीजन और फ्लोरीन दोनों को भी क्या करता है? सैल्यूट करता है, है ना। तो यहाँ पे देखिए oxygen, fluorine, oxygen and nitrogen, these three are the most electronegative elements in the periodic table. तो इसीलिए अगर हाइड्रोजन और उन तीनों में से कोई एक, इनके बीच में बॉन्ड होगा तो वहाँ पे हमको जो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन देखने को मिलेगा that will be called as the hydrogen bonding, क्योंकि उसमें क्या इन्वॉल्व है? हाइड्रोजन, है ना। तो देखते हैं कैसे होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। पहला एग्जाम्पल मैं आपको HF का बताऊंगी, ठीक है। मान लो HF ऐसा है तो मुझे पता है फ्लोरीन इलेक्ट्रोनिगेटिव है, उस पर आएगा डेल्टा माइनस, हाइड्रोजन पे आएगा डेल्टा प्लस। अगर ये दूसरे HF molecule के सामने ऐसा बैठता है जिसमें ये है डेल्टा प्लस और फिर F है डेल्टा माइनस, ठीक है। तो देखो मैंने क्या बोला, इनके बीच में अट्रैक्शन होगा। ये अट्रैक्शन आपको ऐसे डॉटेड लाइन से दिखाना है और इस डॉटेड लाइन का मतलब है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। हाइड्रोजन बॉन्डिंग या फिर उसको H bonding ऐसा भी बोला जाता है। HF ये पहला एग्जाम्पल हो गया, है ना। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हाइड्रोजन बॉन्डिंग किस में दिखाई देगा? HF में, क्योंकि F क्या है? राष्ट्रपति, जिनको सब सैल्यूट मारते हैं, राइट। देखिए दूसरा एग्जाम्पल पानी का बताऊंगी। देखो ये है पानी का मॉलिक्यूल, अगर ये दूसरे पानी के मॉलिक्यूल के सामने ऐसा बैठता है तो मुझे पता है ऑक्सीजन है नेगेटिव, हाइड्रोजन है पॉजिटिव, है ना, ऐसे। तो इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड होगा that will be called as what? Hydrogen bonding, ठीक है। That will be called as what? Hydrogen bonding. ये हो गया पानी का एग्जाम्पल। अब नाइट्रोजन के लिए मैं आपको एग्जाम्पल दूंगी अमोनिया का, ठीक है। ये एक मॉलिक्यूल हो गया अमोनिया का। मान लो ये दूसरे अमोनिया मॉलिक्यूल के ऐसे सामने बैठा है, तो मुझे यहाँ पे पता है नाइट्रोजन नेगेटिव है, हाइड्रोजन पॉजिटिव है, है ना। नाइट्रोजन के ऊपर हमेशा एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी होता है, ठीक है, अभी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, है ना, हाइड्रोजन बॉन्डिंग या फिर इसको एच बॉन्डिंग ऐसा भी बोला जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोगों को क्या देखने को मिला, हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखने को मिला, है ना, due to the electronegativity difference in between hydrogen and the X. X can be fluorine, oxygen and nitrogen. इसके दो टाइप है, पहला है इंटरमॉलिक्यूलर, दूसरा है इंट्रामोलिकुलर। ठीक है, इंटर यानी के दो अलग अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में और इंट्रा यानी के एक ही मॉलिक्यूल के अंदर बॉन्डिंग। ठीक है, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन के एग्जांपल्स are HF, अभी जो मैंने आपको लिख के दिए, H2O and NH3, these three you can write down उनके बीच का एग्जाम्पल, या फिर और भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे HF और पानी के बीच में का हाइड्रोजन बॉन्डिंग लिख सकते हैं, है ना, या फिर इथेनॉल एंड वाटर, इसके बीच में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपको दिखाई देगा, है ना। इथेनॉल एंड वाटर अगर मिक्स करोगे, एसीटोन एंड वाटर उसके बीच में भी, पानी और अमोनिया उसके बीच में भी आपको क्या दिखाई देगा, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ए दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो बॉन्डिंग है that is the intermolecular. Intra यानी के सेम, इंट्रा यानी के सेम, तो सेम मॉलिक्यूल्स में देखिए कैसा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। उसका एक सिंपलेस्ट एग्जांपल मैं आपको दूंगी, that is the this molecule nitrophenol. ठीक है, हाँ नाइट्रोफिनॉल है, ज्याच्यामध्ये ये है अपना ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल। ठीक है, ये क्या है अपना ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल। ऑर्थो यानी कि 1 2 पोजीशन पे OH and NO2 are present, so that is the orthonitrophenol. ठीक है, अब देखिए इसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड है, ये ऑक्सीजन है माइनस, ये है डेल्टा प्लस, और यहाँ पे भी आप देखिए ऑक्सीजन क्या हो जाएगा माइनस, नाइट्रोजन यहाँ पे प्लस हो जाएगा, है ना, क्योंकि अगर रेस लगाई जाए फ्लोरीन ऑक्सीजन नाइट्रोजन के बीच में तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन इन दोनों में ऑक्सीजन जीतेगा, तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन को सैल्यूट मारेगा, यानी कि ऑक्सीजन नेगेटिव बन जाएगा, है ना। तो यहाँ पे O negative है, N is the positive, है ना। अब देखिए हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन ये दोनों एक दूसरे के सामने आते हैं, तो यहाँ पे अपने को क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे अपने को हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखने को मिलेगा। ठीक है, समझ में आ गया ये कैसा टाइप का बॉन्डिंग हो गया, intramolecular, within the same molecule जब भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है तो इसको इंट्रामोलिकुलर बोला जाता है। Example, simplest example is the orthonitrophenol. एक और एग्जाम्पल लिख सकते हैं हम लोग, देखिए ये वाला इथिलीन ग्लाइकॉल, बहुत सारे एग्जाम्पल लिख सकते हैं, बहुत सारे। ये क्या है, ये है इथिलीन ग्लाइकॉल।
ठीक है, ये है इथिलीन ग्लाइकॉल। इनमें देखिए आप, ऑक्सीजन है डेल्टा माइनस, हाइड्रोजन है डेल्टा प्लस, ठीक है, और यहाँ पे इंट्रामोलिकुलर बॉन्डिंग होगा ऐसे, ठीक है। So this is the another example for the intramolecular hydrogen bonding. Dotted line से शो किया जाता है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंट्रामोलिकुलर में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट होता है, ठीक है। अगर मुझे ऑर्डर लिखना होता है for the strength of this intermolecular bonds, तो यहाँ पे ऑर्डर किसका, स्ट्रेंथ का फॉर the intermolecular forces. तो सबसे पहला विनर होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सबसे strongest. Hydrogen bonding is the strongest. Hydrogen bonding के बाद आता है डायपोल डायपोल, है ना, क्योंकि डायपोल डायपोल में दो डायपोल है ना, तो दो डायपोल है करके ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा, ठीक है। अब उसके बाद आता है आयन डायपोल, आयन डायपोल, उसके बाद आता है लंदन फोर्सेस, ठीक है। लंदन फोर्सेस सबसे वीकेस्ट होता है, ठीक है। Order of the strength for the intermolecular forces of attraction, ठीक है। चलो अभी इसी के साथ अपना इंटरमोलिकुलर फोर्सेस वाला ये पार्ट्स खत्म होता है, जहाँ पे हमने 5 एग्जाम्पल देखे डिफरेंट डिफरेंट हाइड्रोजन बॉन्डिंग से लेकर डाइपोल डाइपोल से लेकर London forces, so many different types of the intermolecular force of attraction we have seen. इसके बाद हम लोग देखेंगे intermolecular force and thermal energy, ठीक है। अब थर्मल एनर्जी क्या डिनोट करता है? थर्मल एनर्जी टेम्परेचर यानी कि हीट डिनोट करता है। So it is the origin of kinetic energy of the particles of matter that arise due to the movement of the particles. Particles के मूवमेंट की वजह से जो उनमें एनर्जी आती है, हीट आती है, that is called as the thermal energy, ठीक है। अब देखिए रिलेशनशिप देखते हैं। तो सबसे पहले तो आयन डायपोल के बारे में, आयन डायपोल का जो स्ट्रेंथ होता है that is moderate. <clears throat> देखिए मैंने आपको बताया that is the moderate 10 to 50 kilojoule per mole, occurs between ions and polar solvent. Dipole dipole weak होता है पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में। लंदन डिस्पर्शन सबसे वीक होता है in between the non polar molecule. Hydrogen bond moderate होता है स्ट्रेंथ उसका, ऑकर्स बिटवीन ऐसे मॉलिक्यूल जिनमें HX bond है, X is equal to F C F N या ऑक्सीजन, राइट।
अब इसके बाद let's see the next part of this chapter, that is the characteristic properties of the gases. Gases के कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज देखेंगे. ऑलरेडी पहले टेबल में डिटेल में देखा है, फिर से एक बार देखते हैं. They are lighter and lower density, हलके असतात, त्यांची डेन्सिटी कमी असते. They don't have the fix volume and shape. They are widely separated and are in continuous random motion, है ना. उसके बाद they have weak, हे सगळं मी पहिल्या टेबलमध्ये पहिल्यांदाच सांगितले, फिर से एक बार रिवाइज करते हैं. They have weakest intermolecular force of attraction and त्याच्यामुळे त्यांच्यामध्ये प्रॉपर्टी ऑफ डिफ्युजन असते. डिफ्युजनचं सिम्पल एक्झाम्पल सांगते तुम्हाला. तुमच्या घरी तुमची आई किचनमध्ये काहीतरी बनवत असते, तुम्ही तुमच्या स्टडी रूममध्ये बसलेले असता, है ना, तरीसुद्धा तुम्हाला कळतं की तुमची आई काहीतरी चांगलं बनवते. का? कारण की त्याचा स्मेल येतो. तर स्मेल काय असतं? Smell is nothing but the gas. तो गॅस तुमच्या रूमपर्यंत येतो, म्हणजे तो गॅस काय होतो? डिफ्यूज होतो थ्रू the medium. हवा हे मीडियम होतं इथे आणि तुमच्या किचनमधनं तुमच्या रूमपर्यंत तो गॅस काय करतो? ट्रॅव्हल करतो. That is called as a diffusion of the gases. या फिर परफ्यूम्स पण, आपण परफ्यूम स्प्रे करतो तर आपल्याबरोबरच शेजाऱ्यांना सुद्धा आपल्या परफ्यूमचा वास जातो. That is due to the diffusion. उसके बाद they are highly compressible, है ना, कंप्रेस करू शकतो आपण त्यांना. हे झाले properties <clears throat> which can be considered the physical properties. Now let's see the properties which are the measurable properties, measure केल्या जाऊ शकतात. सबसे पहला है मास, ठीक है. सबसे पहला क्या है? मास. अब हमको ये पता है ना, mass can be expressed in terms of number of moles. हे सगळे आपण सम बेसिक कन्सेप्ट ऑफ chemistry मध्ये फॉर्म्युला बघितलेत. नंबर ऑफ मोल्सचा फॉर्म्युला काय असतो सांगा बरं? Given weight of gas, given weight of the gas divided by उसका मॉलिक्युलर मास, है ना, डिवाइडेड बाय उसका मॉलिक्युलर मास. ये हो गया नंबर ऑफ मोल्स. तो जब भी गैस का मास हम लोगों को एक्सप्रेस करना है, we express it in terms of the number of moles, है ना, we express it in terms of number of mole. अभी वॉल्यूम, वॉल्यूम का क्या मतलब है? उसने हमने गैस को किसी भी कंटेनर में रखा, उस कंटेनर का volume is nothing but the gas का वॉल्यूम, राइट. अब देखो यूनिट्स देखते हैं वॉल्यूम के, अलग अलग यूनिट्स होते हैं वॉल्यूम्स के. जैसे मान लो मैं बोलूँ 1 लीटर, 1 लीटर म्हणजे किती मिलीलिटर झाला? 1000 मिलीलिटर, बराबर, 1000 मिलीलिटर. आणि मिलीलिटर यालाच आपण मिलीलिटरसाठी दुसरा सिम्बॉल काय आहे? Centimetre cube. तो ये कितना हो गया? 1000 सेंटीमीटर क्यूब. CM cube म्हणजेच ml, एक ml is equal to 1 centimetre cube, या फिर इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं 1 डेसीमीटर क्यूब, है ना, 1 डेसीमीटर क्यूब. तो 1 cm cube is equal to 1 decimetre, 1 centimetre cube म्हणजेच 1 ml, है ना, आणि 1000 सेंटीमीटर क्यूब म्हणजे 1 डेसीमीटर क्यूब. डेसीमीटर क्यूब म्हणजेच लिटर, ठीक आहे. 1 decimetre cube is equal to 1 litre. समजलं? हे झालं व्हॉल्यूम.
उसके बाद next measurable property is the pressure. आता प्रेशर कसं कॅल्क्युलेट करतो? Pressure is equal to force applied per unit area, है ना। फोर्स अप्लाइड एखाद्या पर्टिक्युलर एरियावरती, युनिट एरियावरती अप्लाई केला जाणारा force, that is nothing but the pressure, बराबर। अब उसके अलग अलग यूनिट्स होते हैं, जैसे पहला है दिस बार, है ना। अगर मैं बार बोलूँ that is equal to 10 power 5 pascals, ठीक है, 10 पावर 5 पास्कल्स। सिमिलरली एक पास्कल का भी कन्वर्जन मुझे पता है, that is equal to 1 newton per metre square, ठीक है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और 1 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर कितना होता है? 1 newton per metre square is equal to, या फिर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का फॉर्मूला हम लोग कैसे लिख सकते हैं? kg per metre per second square, बराबर। तो ये सारे कन्वर्जन फैक्टर्स होते हैं फॉर कन्वर्टिंग the pressure, अलग अलग यूनिट्स में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद next is the temperature. Temperature gas का मेजर किया जा सकता है डिग्री सेल्सियस में, केल्विन में भी, राइट। तो उसका कन्वर्जन कैसे करेंगे? अगर मान लो it is 1 degree Celsius, kelvin में कन्वर्ट करने के लिए उस नंबर को मुझे 273 में ऐड करना पड़ेगा, so that will be equal to 274 kelvin, है ना। 273 ऐड करवायचे तुम्हाला काय मिळणार आहे? केल्विन। उसके बाद डेंसिटी, डी है उसका symbol, density is equal to mass per volume, mass है ना, mass m by V, mass divided by volume is the density. तो इसलिए डेंसिटी का ये क्या हो गया, यूनिट क्या हो गया? <clears throat> kg। Density का यूनिट क्या हो गया? kg dm cube, है ना, पर वॉल्यूम, kg पर लीटर या kg dm cube. Diffusion मतलब तो किती डिफ्यूज होतो, त्याच्यासाठी आपण रेट ऑफ डिफ्युजन हे कॅल्क्युलेट करतोय ना। रेट म्हणजे स्पीड, किती स्पीडनी तो डिफ्यूज होतोय त्याला म्हणायचं रेट, रेट म्हणजे स्पीड। ते कसं कॅल्क्युलेट करणार आपण? तर त्याच्यामध्ये अमाऊंट म्हणजेच व्हॉल्यूम असतो ना, आपण अमाऊंटला व्हॉल्यूम म्हणू शकतो। Volume of gas diffused, volume of gas diffused divided by time taken for the diffusion, time taken for the diffusion. तो इसका यूनिट कैसे हो गया देखिए, वॉल्यूम के लिए क्या यूज करेंगे हम लोग, dm cube, यानी टाइम साठी सेकेंड, है ना। तो ये हो गया उसका यूनिट, समझ में आ गया। तो ये सारे हैं measurable properties of the gas. अब उसके बाद नेक्स्ट वाला टॉपिक हम लोग देखेंगे, that is very very important part of this chapter, that is the gas laws. Gases के प्रॉपर्टीज के लिए अलग अलग साइंटिस्ट ने अलग अलग लॉज बनाए by changing and keeping the And keeping constant some properties, physical properties of the gas, जैसे कि प्रेशर है, वॉल्यूम है, टेम्परेचर है और नंबर ऑफ मोल्स है, उनको बदल के या फिर कुछ उसमें चेंजेस करके कांस्टेंट रख के उन्होंने क्या किया है, लॉज बनाए हैं। अलग अलग लॉज हम लोग पढ़ेंगे वन बाय वन। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बॉयल्स लॉ। ठीक है, तो चार क्वांटिटी बघा इथे, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर आणि number of moles. Number of moles ॲव्होगॅड्रोसाठी सोडायचा आणि प्रेशर, वॉल्यूम आणि टेम्परेचर हे बॉईल, चार्ल्स आणि गेलुसॅकसाठी सोडायचे। सबसे पहले देखेंगे Boyle's law. Boyle's law applicable at the constant temperature. अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो वेरिएबल क्या होगा, प्रेशर एंड वॉल्यूम, है ना। तीन फैक्टर बघायचे इथे। ठीक है, तर याच्यामध्ये pressure is inversely proportional to volume at constant temperature. That is the expression for your Boyle's law. ठीक है, अब देखो उसका एक एग्जांपल देखते हैं। देखो यहाँ पे टेम्परेचर मैंने कांस्टेंट रखा है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे एक कंटेनर है पहले जिसके अंदर मैंने गैस लिया है and it is fitted with the ढक्कन या फिर पिस्टन। ठीक है, प्रेशर ऊपर से अप्लाई किया जा रहा है, that is 1 atmosphere. Volume है 1 लीटर, टेम्परेचर is constant. अब मैंने क्या किया यहाँ पे, मैंने जैसे मान लो यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं, प्रेशर is 2 atmosphere. मैंने अगर उसका प्रेशर कम कर दिया तो प्रेशर कम करने से क्या हो जाएगा, वॉल्यूम बढ़ जाएगा, है ना। जसं की आपण फुगा फुगवतो, फुगा फुगवतो म्हणजे काय करतो आपण, त्याच्यामध्ये हवा भरतो, है ना। तो त्याच्यामधली हवा जर आपण कमी केली है ना, प्रेशर अगर मैंने उसका डिक्रीज कर लिया तो जाहिर है वॉल्यूम क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे है, pressure and volume are inversely proportional to each other. अगर आप प्रेशर बढ़ाओगे वॉल्यूम कम हो जाएगा, अगर आप प्रेशर घटाओगे वॉल्यूम बढ़ जाएगा, राइट। यहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट रखा गया है, that is the Boyle's law. ये क्या है, बॉयल्स लॉ। उसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखते हैं, बहुत ही आसान है। देखिए ये डायग्राम बाद में एक्सप्लेन करूंगी, पहले मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखते हैं क्या है। Pressure is inversely proportional to volume, right. तो मैं क्या करूंगी, मैं एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी साइन लगाऊंगी यहाँ पे। ऐसे मान लो K1 है ना, कुछ भी लगा सकते हो आप, K भी लगा सकते हो। ठीक है, तो ये हो गया P is equal to K1 by V। PV को मैं एक साइड में लाती हूँ तो PV will be equal to K1, और K1 क्या है, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, यानी P और V, pressure और वॉल्यूम का प्रोडक्ट क्या है, कांस्टेंट है फॉर the Boyle's law, बराबर। इसीलिए अगर मैं दो कंडीशन मान लूँ, जैसे मान लो इनिशियल कंडीशंस में pressure is P1 and volume is V1, and final condition में मतलब जैसे कि गैस, ये जैसे पिछले वाले डायग्राम में कोई भी दो कंटेनर सिलेक्ट कर लो, फाइनल एंड इनिशियल, है ना। तो यहाँ पे फाइनल में मान लो P2 है एंड वॉल्यूम है V2, तो ये as PV is constant, therefore हम लोग क्या लिख सकते हैं, P1 V1 will be equal to P2 V2 will be equal to constant. That is called as the mathematical expression for your Boyle's law. ये हो गया अपने बॉयल्स लॉ का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, एकदम सादा है। टेम्परेचर कांस्टेंट है, प्रेशर आणि वॉल्यूमचा प्रोडक्ट कॉन्स्टंट असणार आहे। का? कारण की प्रेशर आणि volume they are inversely related to each other. यहाँ पे देखिए एक एक्सपेरिमेंट किया है, तो पहले प्रेशर था 2 एटमॉस्फेयर, अगर 2 एटमॉस्फेयर प्रेशर पे वॉल्यूम मेजर किया जाए that is the 100 centimetre cube यानी कि ml। मैंने क्या किया, प्रेशर घटा दिया, 1 एटमॉस्फेयर हाफ कर दिया, वॉल्यूम हो गया 200 ml यानी कि 200 सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, तो ये क्या डिनोट करता है, ये एक्सपेरिमेंट डिनोट करता है pressure is inversely proportional to the volume at any constant temperature. Temperature यहाँ पे क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। समझ में आ गया? ठीक है, ये डेरिवेशन थोड़ा सा देख लो, you can write it down in your notebook. ठीक है, अभी देखो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देख लिया, now we will see the graphical representation. तो देखो यहाँ पे ये ग्राफ हम लोग क्या करेंगे, we will plot this graph at the constant temperature, बराबर। We will plot this graphs at the constant temperature. जब भी हम लोग देखो अलग अलग टेम्परेचर लिए हैं, T1, T2 and T3, we have kept this temperature constant, perform three अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स। पहला एक्सपेरिमेंट देखिए, you can see T1 के लिए भी वही ग्राफ मिल रहा है हम लोगों को, प्रेशर घटता जा रहा है, वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, है ना। तो pressure is inversely related to the volume at constant temperature T. Similarly for T2 and T3 also we are getting the same graphical representation. Pressure और volume they are inversely related to each other for the Boyle's law, है ना, एट कांस्टेंट टेम्परेचर। ठीक है, चलो ये हो गया पहला ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। इसके बाद नेक्स्ट वाला देखते हैं। नेक्स्ट वाला किन किन के बीच में है, PV versus temperature. ठीक है, PV versus temperature. तो हमने बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या देखा था, PV ये जो प्रोडक्ट है ये हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। PV versus pressure, ठीक है, PV versus pressure, temperature constant है ना, तो उसके pressure P। ठीक है, हमने यहाँ पे क्या देखा, PV, ये प्रोडक्ट हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, बदलेगा नहीं, है ना। तो PV कहाँ पे है, Y axis पे है। तो जब भी Y axis का कोई फैक्टर कांस्टेंट रहता है तो ग्राफ कैसे आता है, straight line parallel to the X axis, है ना। तो आप देखो यहाँ पे प्रेशर बढ़ता जा रहा है, लेकिन PV क्या होगा, कुछ भी नहीं चेंज होगा, PV वैसे का वैसे कांस्टेंट रहेगा। You can change the temperature T1, T2 and T3। एक T1 constant के लिए PVP का ग्राफ देखो, straight line parallel to the X axis, same for the other two experiments T2 and T3। ठीक, तो ये जो ग्राफ है यहाँ पे हमने क्या किया है, PV product को प्लॉट किया है प्रेशर के against at the constant temperature. अगर कांस्टेंट टेम्परेचर है तो उसको बोला जाता है आइसोथर्म। ठीक है, ये ग्राफ को क्या बोला जाता है, a graph plotted at constant temperature is called as the isotherm. Iso यानी के कांस्टेंट, थर्म यानी के टेम्परेचर। ठीक है, एक और ग्राफ हम लोग प्लॉट कर सकते हैं जिसमें प्रेशर वाई एक्सिस पे होगा और वॉल्यूम कहाँ पे होगा, प्रेशर वर्सेस 1/V, है ना। अब हमने क्या देखा था रिलेशन बॉयल्स लॉ का, 1/V को अगर मैं प्लॉट करूँ तो यहाँ पे उनके बीच में डायरेक्ट रिलेशन है, P is inversely proportional to V, लेकिन P और 1/V का रिलेशन कैसे है, direct, P is directly proportional to 1/V। तो ग्राफ कैसा आएगा, straight line passing through the origin, ठीक है, लाइक this. तो ये हो गए अलग अलग graphical representation for Boyle's law. ठीक है, अब देखते हैं बॉयल्स लॉ का यूज करके हम लोग डेंसिटी कैसे निकाल सकते हैं, राइट। तो मैंने बॉयल्स लॉ का एक्सप्रेशन क्या देखा बताइए, PV is equal to K1, बराबर PV is equal to K1। अब डेंसिटी के फॉर्मूला में हम लोगों को वॉल्यूम लगता है, तो मैं क्या करूंगी, वॉल्यूम को डिराइव करूंगी, तो वॉल्यूम क्या आ जाएगा, K1 divided by P, बराबर। तो ये वॉल्यूम हो गया। अब मुझे डेंसिटी, एज डेंसिटी का फॉर्मूला क्या है मुझे पता है, density is equal to mass upon volume, है ना, density is equal to mass upon volume. तो ये वॉल्यूम वहां पे पुट करते तो ये क्या हो जाएगा, mass upon K1 divided by P, बराबर। तो इसको रीअरेंज करने के बाद क्या आ जाएगा, mass into P divided by K1, बराबर mass into P divided by K1। तो ये हो गया relationship for the density by using the Boyle's law, है ना। बॉयल्स लॉ यूज करके हमने क्या किया, डेंसिटी। अब देखो यहाँ पे ये जो मास है मैं कांस्टेंट ले सकती हूँ, है ना, मैं किसी भी कांस्टेंट मास के लिए ये एक्सपेरिमेंट कर सकती हूँ। तो मैं क्या करूँगी, m divided by K1, ये एक ब्रैकेट में रखूंगी, प्रेशर को बाहर रखूंगी। इसका मतलब क्या है, डेंसिटी, जैसे कि ये कांस्टेंट है, density is directly proportional to pressure. Why? Because m by K1 ये क्या है, कांस्टेंट है, है ना। M by K1 क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये हो गया relationship between the density and pressure of the gas for Boyle's law, या फिर इसको ऐसा भी बोला जाता है Boyle's law in terms of the density of the gas, ठीक है। चलो अभी बॉयल्स लॉ के बाद नेक्स्ट वाला लॉ हम लोग देखते हैं जो है चार्ल्स का लॉ, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, इनमें से कोई दो को कांस्टेंट रखो, एक को वेरिएबल रखो। बॉयल में टेम्परेचर कांस्टेंट रखा था, यहाँ पे हम लोग प्रेशर कांस्टेंट रखेंगे। देखिए यहाँ पे एट कांस्टेंट प्रेशर करेंगे तो जाहिर है वॉल्यूम टेम्परेचर क्या हो जाएगा, वेरिएबल रहेगा, राइट। तो देखो ये क्या है, volume of the gas is directly proportional to temperature of the gas in Kelvin. Kelvin बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, टेम्परेचर किस में लेना पड़ेगा अपने को, केल्विन में, है ना। जर सेल्सिअस मध्ये दिला असेल तर त्याला 273 273 ऐड करके टेम्परेचर केल्विन में लेना पड़ेगा, ठीक है। तो volume is directly proportional to temperature T, that is the Charles law. तो सेंटेंसेस किती सोपं असतं बघा, at constant pressure the volume of a gas या फिर fixed mass of a gas is directly proportional to its temperature in Kelvin, है ना। वही चीज़ यहाँ पे दिखाई दी है, देखिए यहाँ पे वॉल्यूम है 2 litres, temperature is 300 Kelvin, pressure is constant 1 atmosphere, pressure नहीं बदला। मैंने क्या किया, इसको हीट कर दिया। हीट करने के बाद क्या होता है, एक्सपांशन होता है ना। मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, एक दूसरे से दूर भागते हैं, है ना। गैसेस के मॉलिक्यूल थोड़ा सा भी टेम्परेचर में चेंज करो तो भी गैसेस पे फर्क पड़ेगा, ये मैंने आपको बताया था टेबल में। तो यहाँ पे अगर मैं इसको हीट करूँ तो मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर भागेंगे और क्या हो जाएगा, एक्सपांशन होगा। एक्सपांशन यानी कि वॉल्यूम बदल जाएगा, वॉल्यूम बढ़ जाएगा। तो 2 लीटर का क्या बना है वॉल्यूम, 4 लीटर, है ना। तो यहाँ पे रिलेशन क्या है, वॉल्यूम बढ़ता है कब, टेम्परेचर बढ़ता है। तो टेम्परेचर बढ़ेगा वॉल्यूम भी बढ़ेगा, टेम्परेचर घटेगा वॉल्यूम भी घटेगा। तो इस रिलेशन को क्या बोलते हैं, चार्ल्स लॉ, है ना। याला काय म्हणायचं, चार्ल्स लॉ, ठीक है। अब देखो इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखेंगे, टेम्परेचर और वॉल्यूम। जैसे कि मैंने बताया आपको, temperature and volume are constant, so that will be the straight line, है ना, एट ए कांस्टेंट प्रेशर, बराबर। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, isobar. Graph is plotted volume versus temperature, है ना। तो प्रेशर is constant, है ना। जब भी प्रेशर कांस्टेंट होता है उस वाले ग्राफ को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोबार, ठीक है। क्या बोलते हैं, आइसोबार। आइसो यानी कि कांस्टेंट, बार यानी कि प्रेशर का यूनिट, आइसोबार यानी कि एट कांस्टेंट प्रेशर। सो ये है graphical representation for the Charles law.
इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट वाला law, that is the Gay Lussac's law. इसमें हम लोग क्या करेंगे, वॉल्यूम। अभी प्रेशर कांस्टेंट हो गया, टेम्परेचर हो गया, अभी बचा क्या है अपना वॉल्यूम। इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट करेंगे तो pressure and temperature will be variables, है ना। तो pressure of the gas of a fixed amount of the gas, ये भी बताना है ना। Fixed amount of the gas मतलब नंबर ऑफ मोल्स भी constant, directly proportional to the absolute temperature. तो pressure directly proportional to T at constant V, है ना, एट कांस्टेंट क्या, वॉल्यूम। तो that will be your Gay Lussac's law, है ना। ये क्या हो गया अपना गे लुसैक्स लॉ हो गया, बराबर। अब देखिए इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखते हैं। Mathematical expression is very easy for Gay Lussac's law. देखिए मैंने क्या बोला आपको, वॉल्यूम कांस्टेंट रखना है and you have to change the pressure, बराबर। तो P is directly proportional to absolute temperature T। तो मैं क्या करूँगी, मैं एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट, जैसे कि ये थर्ड लॉ है तो K3 I will use for this, है ना। और चार्ल्स लॉ के लिए मैं क्या यूज़ करूँगी, V will be equal to K2 into T, है ना। सेकेंड लॉ यहाँ पे है करके K2, और यहाँ पे ये कितवा लॉ है, तीसरा, म्हणून K3। मग रिलेशनशिप काय झालं, P divided by T will be equal to K3। ये हो गया चार्ल्स लॉ का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, एकदम सोपं है ना, at the constant volume. Graphical representation भी देखते हैं। यहाँ पे क्या प्लॉट किया है, देखिए प्रेशर प्लॉट किया है वर्सेस टी टेम्परेचर। वॉल्यूम क्या है, प्रेशर प्लॉट किया है वर्सेस टेम्परेचर टी, कांस्टेंट है वॉल्यूम, है ना, वॉल्यूम कांस्टेंट है। जब भी वॉल्यूम कांस्टेंट होता है उस वाले ग्राफ को बोला जाता है आइसोकोर, ठीक है। क्या बोला जाता है, आइसोकोर, CHORE, म्हणजे वॉल्यूम, आइसो यानी कि कांस्टेंट, कोर यानी कि वॉल्यूम। आइसोकोर प्रोसेस को बोला जाता है आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोबारिक, आइसोथर्मल, ये सारे नाम है, ठीक है। आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे the graph is straight line passing through the origin, क्योंकि relationship is the direct relation, right. You have to keep the pressure and temperature variable, volume is the constant for the Gay Lussac's law, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वाला लॉ है एवोगेड्रोज लॉ। अब देखो बॉयल्स के लिए टेम्परेचर था कांस्टेंट, चार्ल्स के लिए प्रेशर था कांस्टेंट, एंड लास्ट वाला गे लुसैक्स के लिए था वॉल्यूम कांस्टेंट। PVT तो हो गए, बचा क्या, N, number of moles, right. तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स और वॉल्यूम को रिलेट करेंगे।
Equal volumes of all gases at same temperature and pressure contain equal number of molecules, ठीक है। तो यहाँ पे कांस्टेंट क्या रखना है, P and T, temperature pressure constant रखना है। रिलेशन क्या आ जाएगा, वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स के बीच में इक्वल रिलेशन आ जाएगा, है ना। इक्वल वॉल्यूम, डायरेक्ट रिलेशन भी नहीं, यहाँ पे क्या है, इक्वल रिलेशन है। डायरेक्ट नंबर ऑफ मोल्स आणि volume of the gas will be same, है ना, इक्वल। तो देखो एग्जाम्पल दिए है यहाँ पे, डजेंट मैटर गैसेस कौन से है, गैसेस का नेचर क्या है, राइट। यहाँ पे अगर प्रेशर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो उनके मोल्स और वॉल्यूम्स क्या हो जाएंगे, इक्वल। मान लो यहाँ पे मैंने लिया है 6.022 into 10 power 23, यानी कि एवोगैड्रोज नंबर, इतने कितने एवोगैड्रोज नंबर जितने मैंने क्या लिए है, क्लोरीन लिए है। 6.022 हा काय ॲव्होगॅड्रोज नंबर आहे, बराबर। ॲव्होगॅड्रोज ह्या नंबरला त्याच्या लॉमुळेच त्याचं नाव दिलेलं आहे ॲव्होगॅड्रोज नंबर। इतने मॉलिक्यूल्स लिए मैंने Cl2 के, सेम O2 के, नियॉन के एंड मीथेन के, तो उन सारों का नंबर ऑफ मोल्स क्या है, 1 है। सारों का नंबर ऑफ मोल्स क्या है, 1 है। Temperature and pressure are constant, 0 degree Celsius, 1 atmospheric pressure, है ना। तो इन सारों को वॉल्यूम भी कितना आएगा, कांस्टेंट आएगा, that is 22.4 litre per mole. कितना आएगा वॉल्यूम, 22.4 लीटर। ये जो वॉल्यूम है ये 1 मोल का वॉल्यूम है ना, इसलिए इस वॉल्यूम को बोला जाता है मोलार वॉल्यूम। क्या बोला जाता है, molar volume. 22.414 litre per mole molar volume, है ना। तो that is your Avogadro's law, equal volumes of all gases at same temperature and pressure contain equal number of molecules. Number of molecules यानी के नंबर ऑफ मोल्स। समझ में आ गया आपको? ये है अपना एवोगैड्रोज लॉ। अब इसी Avogadro's law, Boyle's law, Charles law या फिर गे-लुसैक्स लॉ, ये सारे के सारे लॉ जो गैस फॉलो करता है उसको बोला जाता है आइडियल गैस। क्या बोला जाता है, आइडियल गैस। और जो गैसेस वो लॉ फॉलो नहीं करते उनको बोला जाता है रियल गैस। रियल यानी के जो रियल है, उसका मतलब क्या है, लाइफ में या फिर नेचर में कोई भी ऐसा गैस नहीं है जो कम्प्लीटली आइडियल है, ठीक है। ऐसा कोई भी, जैसे कि आइडियल हस्बैंड, आइडियल वाइफ, ये सिर्फ हाइपोथेटिकल कंसेप्ट है। दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान, कोई भी औरत नहीं है जो आइडियल है, कोई भी इंसान नहीं है। No any human being is ideal. हम सब में कुछ ना कुछ तो कमियां हैं, that's why we are real. Similarly ideal gas क्या होता है, जो सारे के सारे लॉज को स्ट्रिक्टली फॉलो करता है। ऐसा आइडियल गैस सिर्फ आइडियल ही है, हाइपोथेटिकल है। आइडियली जो मतलब आइडियल गैस जो होते हैं वो रियल लाइफ में प्रेजेंट नहीं होते। So all of them are the real gases only, right. कुछ कुछ कंडीशन में कुछ कुछ गैसेस लिटिल थोड़ा थोड़ा आइडियली बिहेव करते हैं, लेकिन कंप्लीटली स्ट्रिक्टली आइडियल कोई भी नहीं है, ठीक है। तो इसी आइडियल गैस का हम लोग क्या करेंगे, equation, ideal gas equation derive करेंगे। तो वो डिराइव कैसे करते हैं मैं आपको सिखाती हूँ, बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है। देखिए हमने तीन लॉ देखे, बॉयल्स, चार्ल्स एंड एवोगैड्रो। तो उनको क्या करना है, यहाँ पे कंबाइन करना है, ठीक है। बॉयल्स, चार्ल्स आणि एवोगैड्रो ह्या तिघांना कंबाइन करायचंय। देखिए बॉयल्स लॉ क्या बताता है, temperature constant, number of mole constant, volume is inversely proportional to 1 by P, है ना। <clears throat> देखो क्या बताता है, टेम्परेचर कांस्टेंट है तो volume is inversely proportional to 1 by P, बराबर। वॉल्यूम का रिलेशन लगाएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे गे लुसैक्स नहीं लिया क्योंकि गे लुसैक्स में वॉल्यूम ही कांस्टेंट है। अभी चार्ल्स क्या बताता है, pressure constant, number of mole constant, volume is directly proportional to temperature. और एवोगैड्रोस क्या बताता है, pressure temperature constant, volume is directly proportional to n number of moles. इसको कंबाइन करेंगे, चलो कैसे कंबाइन करेंगे, जब मैं इसको कंबाइन करूंगी देखिए तो वॉल्यूम आ जाएगा, volume will be proportional to what, temperature and n are in the numerators क्योंकि डायरेक्ट रिलेशनशिप है। N T divided by pressure का आ जाएगा डिनोमिनेटर में, क्योंकि प्रेशर के साथ कैसा रिलेशन है, इनवर्स 1 बाय P है ना, तो 1 बाय P यानी कि प्रेशर नीचे गया। ये हो गया कॉम्बिनेशन, बराबर, ये हो गया कॉम्बिनेशन। अब इसी को मॉडिफाई करके हम लोग निकालते हैं आइडियल गैस इक्वेशन, है ना, V is directly proportional to N T by P। इसी को मैं क्या करूंगी, इसी को मॉडिफाई करूंगी, है ना। क्या मिला अपने को, यस, क्या मिला अपने को, V is directly proportional to N T divided by P, बराबर। अब क्या करूंगी, यहाँ पे कुछ तो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी रखती हूँ। मान लो R, ये मैंने इस प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट रखा, तो ये क्या हो गया, R into N T divided by P, बराबर R into N T divided by P। अब यहाँ पे R क्या है, मैंने प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट लिया है, है ना। R क्या है, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट, बराबर। इस प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट का एक नाम है, इसको बोला जाता है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। यूनिवर्सल क्यों बोला जाता है, इसका वैल्यू सभी के सभी दुनिया में जितने भी गैसेस है उनके लिए इसका वैल्यू सेम ही होता है, इसलिए वर्ड क्या यूज किया है, यूनिवर्सल। यूनिवर्सल म्हणजे applicable to each and every gas in the universe. Universe में जितने गैसेस है उनके लिए आर का वैल्यू सेम रहता है, इसलिए मैंने क्या बोला उसको, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। ठीक है, थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, प्रेशर को यहाँ लाते हैं तो ये हो जाएगा PV और आगे जाएगा N, पहले लिखती हूँ R और उसके बाद में, so PV is equal to nRT। ये हो गया आपका आइडियल गैस इक्वेशन। ठीक है, क्या हो गया आपका ये आइडियल गैस इक्वेशन है ना, PV is equal to nRT है ना। यहाँ पे N क्या होगा, N number of moles होगा, pressure P is the pressure, V is the volume, N is the number of mole, R is the universal gas constant, T is the temperature. बराबर समझ में आ गया आपको? ये है आइडियल गैस इक्वेशन। ये इक्वेशन जो जो गैस फॉलो करेंगे that will be the ideal gases, right. अब देखिए R की वैल्यूज अलग अलग होती है, अगर मैं प्रेशर वॉल्यूम का यूनिट अलग अलग ले लूँ टेम्परेचर का तो, है ना। तो देखो PV is equal to nRT, ये गैस, ये हो गया आइडियल गैस इक्वेशन। इससे मैं R का फॉर्मूला निकाल सकती हूँ, तो R will be equal to what, PV divided by NT, PV divided by NT। अगर उसमें मैंने प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर अलग अलग यूनिट्स में लिया तो मुझे R का वैल्यू जाहिर है अलग अलग मिलेगा। अगर प्रेशर पास्कल्स में, वॉल्यूम मीटर क्यूब में, नंबर ऑफ मोल्स तो कॉमन ये moles, temperature is also common kelvin, तो मुझे R का वैल्यू मिलेगा 8.314 joule per kelvin per mole. अगर मैंने प्रेशर ATM में लिया, वॉल्यूम DM cube में लिया, तो मुझे मिल जाएगा 0.0821 ATM that is atmosphere DM cube per kelvin per mole. या फिर मैंने अगर लीटर में लिया वॉल्यूम तो मुझे क्या मिलेगा, सेम है 0.0821 litre atmosphere per kelvin per mole, बराबर। तो ये क्या हो गया, आर का वैल्यू अलग अलग, ये वैल्यू आपको याद रखना है। अगर आपके क्वेश्चन में प्रेशर पास्कल्स में दिया है तो 8.314 यूज करना है, प्रेशर अगर ATM में दिया है तो 0.0821 यूज करना है, बराबर। अब देखिए उसी आइडियल गैस को यूज करके मैं अभी मोलार मास का एक्सप्रेशन डिराइव करूंगी, है ना। मोलार मास का मतलब क्या होता है बताइए? मोलार मास is the किसी भी कंपाउंड का जो नंबर ऑफ मोल्स होते हैं, है ना, या फिर जैसे मान लो अगर मैं मीथेन की बात करूं, उसके 1 मोल का कितना मास होगा, that is called as the molar mass of that methane gas, right. उसी को मैं क्या करूंगी, डिराइव करूंगी by using the ideal gas equation, है ना। आइडियल गैस इक्वेशन यूज करके मैं डिराइव करूंगी। देखो मुझे क्या पता है, PV is equal to nRT, बराबर PV is equal to nRT। मैं नंबर ऑफ मोल्स और वॉल्यूम को एक साइड पे लाती हूँ तो क्या हो जाएगा, number of moles divided by V, है ना, will be equal to Number of moles divided by V will be equal to P divided by RT, बराबर, will be equal to P divided by, I hope आपको ये समझा या फिर पूरा डिटेल में समझाती हूँ। देखो अब क्या करूँगी, NRT को ये साइड लूँगी, will be equal to PV, just मैंने साइड चेंज किया। अब वॉल्यूम को लेफ्ट हैंड साइड में लूँगी तो volume will be in the denominator N by V, और प्रेशर वहीं पे रखा, RT को नीचे लाऊंगी तो RT हो गया डिनोमिनेटर में, राइट। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, N by we किया। अब N क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स, उसको मैं कन्वर्ट कर सकती हूँ मोलर मास में। कैसे, मुझे पता है नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, number of moles is equal to given weight, मान लो M है, मोलिकुलर मास है कैपिटल M, ठीक है। तो देखो वो चीज़ यहाँ पे पुट करते हैं, M divided by capital M, small m is the given weight of the gas, capital M is the molecular mass of the gas, molar mass, into V will be equal to pressure divided by RT, है ना, हो गया बराबर। तो देखो मुझे रिलेशनशिप क्या मिला, number of moles divided by V, यानी कि M divided by MV is equal to P divided by RT, बराबर, is equal to P divided by RT। अब यहाँ पे देखो मुझे एक और फॉर्मूला पता है। <clears throat> देखो यहाँ पे ऐसे मैं लिखती हूँ इसको, m by we ऐसे लिखा इंटू 1 बाय m, बराबर, कैपिटल M और वॉल्यूम अलग अलग कर दिया, will be equal to P divided by RT, है ना, will be equal to P divided, M by V क्या है, M by V is nothing but the density, है ना, क्योंकि density is equal to mass upon volume, so density divided by M, sorry, density divided by capital M will be equal to pressure divided by RT, बराबर, प्रेशर डिवाइडेड बाय RT, है ना। तो मैंने क्या कर दिया, डेंसिटी के फॉर्म में उस फॉर्मूला को रीअरेंज कर लिया है ना, डेंसिटी के फॉर्म में उसको तो मैं अभी यहाँ पे कैपिटल एम का फॉर्मूला लिख सकती हूँ बाय यूजिंग this. तो कैपिटल एम देखो डेंसिटी डिवाइडेड बाय एम, वो फॉर्मूला फिर से लिख रही हूँ, is equal to P divided by RT, है ना। तो मुझे क्या करना है, एम का फॉर्मूला लिखना है, तो मैं एम एक साइड में लाती हूँ, तो एम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, <clears throat> देखिए, तो यहाँ पे हो जाएगा DRT will be equal to P into M। तो एम को एक साइड में लाते हैं और फॉर्मूला क्या हो जाएगा, डिवाइडेड बाय पी। तो ये फॉर्मूला यूज़ करके मैं मास और डेंसिटी के बीच में का रिलेशनशिप लगा सकती हूँ, राइट। समझ गए आप लोग?
Yes, so this is the expression for the molar mass by using the ideal gas equation, right? By using the ideal gas equation. इसके बाद हम लोग अभी देखेंगे combined gas law. Combined gas law का मतलब क्या है? तीनों लॉ को हम लोग क्या करेंगे, एक साथ लिखेंगे, राइट, एक साथ लिखेंगे। अब देखिए मैंने क्या बोला था आपको, आइडियल गैस लॉ क्या है, PV is equal to nRT, ये है आइडियल गैस लॉ, बराबर। अब कंबाइंड गैस लॉ यानी कि PV and T will be variable, nR will be constant. N is the number of moles, है ना, नंबर ऑफ मोल्स हम लोग क्या करेंगे, कांस्टेंट लेंगे, है ना। R is the universal gas constant, universal gas constant, है ना। तो ये दोनों चीजें क्या है, कांस्टेंट है, है ना, ये दोनों चीजें है कांस्टेंट। वेरिएबल क्या क्या है, प्रेशर, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर, है ना। तो देखो दो कंडीशंस लेते हैं किसी भी एक्सप्रेशन या कंप्रेशन रिएक्शंस के। इनिशियली प्रेशर होगा P1, volume होगा V1, temperature होगा T1, और फाइनली फाइनल कंडीशन में क्या होगा, प्रेशर होगा P2, volume होगा V2, temperature होगा T2। तो इसी को उस फॉर्म में अगर मैं उसमें लाऊंगी तो देखो मुझे क्या पता है, PV divided by T is equal to NR। NR का मतलब क्या है, NR is the constant, है ना, NR is the constant, कारण नंबर ऑफ मोल्स आणि यूनिवर्सल गैस का है कांस्टेंट। तो इसका मतलब क्या है, PV divided by T ये क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। देयरफॉर कांस्टेंट यानी कि क्या, P1 V1 divided by T1 will be equal to P2 V2 divided by T2। ये क्या हो गया, कंबाइंड गैस लॉ, ठीक है। ये क्या हो गया अपना कंबाइंड गैस लॉ, ठीक है, combined gas law for the P initial P1 V1 T1 and final P2 V2 T2 condition. तो चलो बच्चों अब देखते हैं the relationship between the molar mass, density and the pressure by using the ideal gas equation, ठीक है। तो देखिए हमको आइडियल गैस इक्वेशन पता है, वो क्या है, PV is equal to nRT। इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं, राइट। कैसे, N और V एक साइड में लाते हैं और बाकी सारा अनदर साइड, राइट। तो पहले मैं इसको क्या करती हूँ, साइड इंटरचेंज करती हूँ। तो देखिए nRT I will keep on the left hand side and PV on the another side, right, है ना। तो देखिए अभी मैं क्या करूँगी, नंबर ऑफ मोल्स और वॉल्यूम एक साइड पे लाऊंगी, बाकी सारा another side, P divided by RT, बराबर। देखिए अब यहाँ पे N क्या है बच्चों, N is the number of moles, बराबर, N is the number of moles, है ना। तो <clears throat> number of moles का फॉर्मूला क्या होता है, as we know number of moles is equal to given weight M divided by molar mass M, है ना, capital M is the molar mass. तो वही मैं वहां पे पुट करती हूँ, तो क्या हो जाएगा, N के जगह पे M divided by capital M और volume V is equal to what, is equal to P divided by RT, बराबर P divided by RT। अब देखिए यहाँ पे एक और फॉर्मूला मैं यहाँ पे इनकॉर्पोरेट करूंगी। देखिए यहाँ पे मुझे पता है कि डेंसिटी का फॉर्मूला वो क्या होता है, given mass divided by volume, है ना। As density is equal to mass upon volume, वही मैं यहाँ पे पुट करूंगी। मास अपॉन वॉल्यूम की जगह पे डी लिखूंगी, density divided by capital M is equal to P divided by RT, है ना। तो इसी को मैं अभी कैपिटल एम के फॉर्मूला के लिए डिराइव कर सकती हूँ। कैसे, देखिए तो ये हो जाएगा D into RT is equal to M into P, है ना। तो एम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, therefore M will be equal to molar mass will be equal to DRT, density, universal gas constant, temperature T divided by pressure P। तो ये हो गया अपना final equation for molecular mass of the gas by using the ideal gas equation, ठीक है। चलो इसके बाद नेक्स्ट वाला लॉ देखते हैं, नेक्स्ट वाला gas law for the ideal gas equation या फिर related to the ideal gases, that is the Dalton's law of partial pressure. This is applicable not only to the ideal gases but to the real gases as well, right? Dalton's law क्या होता है इसको समझने से पहले सबसे पहले पार्शियल प्रेशर क्या होता है वो देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो देखिए पार्शियल प्रेशर देखने के लिए मैं आपको एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे पढ़ाऊंगी, that is the aqueous tension, ठीक है, एक्वस टेंशन। देखिए अभी एक्वस टेंशन क्या होता है वो पढ़ने के लिए हम लोग एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट देखेंगे। देखिए मान लो मैंने एक बीकर लिया या फिर कोई भी कंटेनर लिया है, ठीक है, ये कोई भी कंटेनर है, कोई भी अपैरेटस है, मैंने इसको लिया है, बराबर। अब मैंने इसमें क्या किया है, मैंने इसमें मान लो मैंने इसमें इथेनॉल डाला है, ठीक है, मैंने क्या भरा है इसमें, इथेनॉल भरा है, है ना। अब इथेनॉल के बारे में मुझे क्या पता है, इथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो कुछ 78 के आसपास होता है degrees, not exactly but it is near about the 78 degree Celsius. यानी कि इथेनॉल कैसा कंपाउंड है, वोलाटाइल कंपाउंड है। इथेनॉल कैसा कंपाउंड है, वोलाटाइल कंपाउंड है। यानी कि इथेनॉल के मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, they will evaporate, है ना, they will undergo the evaporation, है ना, वो क्या करेंगे, इवेपोरेशन करेंगे। इवेपोरेशन मतलब क्या करेंगे, वो कन्वर्ट हो जाएंगे गैसेस में बहुत आसानी से, है ना। At room temperature as well they will be converted to the gases या फिर वेपर्स, ठीक है। तो इस इथेनॉल मॉलिक्यूल को मैंने कहाँ पे लिया है, बीकर में लिया है ना। वैसे तो मॉलिक्यूल्स अपने आंखों को दिखते नहीं, लेकिन अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए मैं थोड़ा सा मॉलिक्यूल्स को यहाँ पे बड़ा दिखाती हूँ। तो देखो कुछ मॉलिक्यूल्स इथेनॉल के नीचे बैठेंगे, है ना, ठीक है। कुछ मॉलिक्यूल्स नीचे बैठेंगे, कुछ मॉलिक्यूल्स मिडल में बैठेंगे, कुछ मॉलिक्यूल्स कहाँ पे बैठेंगे? मिडल में बैठेंगे। और कुछ मॉलिक्यूल्स हैं वो कहाँ पे रहेंगे? सरफेस पे रहेंगे, बराबर। कुछ मॉलिक्यूल्स कहाँ पे रहेंगे? सरफेस पे रहेंगे, सरफेस एरिया पे। अब देखिए, जब भी इसका इवेपोरेशन होगा तो सबसे पहले कौन से मॉलिक्यूल इवेपोरेट होंगे? सरफेस वाले, ऑब्वियसली है ना, सरफेस वाले पहले इवेपोरेट होंगे। तो इवेपोरेट का मतलब क्या है? ये लिक्विड है, ये कन्वर्ट हो जाएंगे गैस में, तो ऊपर जाएंगे, है ना, ऐसे। तो ये क्या हो गया? इवेपोरेशन हो गया, है ना, ये क्या हो गया? इवेपोरेशन हो गया। अब देखो, अगर मैंने इस बीकर को कोई ढक्कन नहीं लगाया है ना, मैंने उसको कवर नहीं किया है, तो क्या हो जाएगा? ये पूरा का पूरा इवेपोरेशन सराउंडिंग में मिल जाएगा और पूरा का पूरा अपना लिक्विड बीकर में का खत्म हो जाएगा। लेकिन मैंने क्या किया है, मैंने इसको बंद कर दिया। मैंने क्या किया है, उसके ऊपर ढक्कन लगा दिया है। I have kept a lid on this beaker. Beaker के ऊपर मैंने क्या किया है, ढक्कन, लीड लग दिया है। तो मैंने क्या किया है, क्लोज्ड कर दिया है, इसको क्लोज सिस्टम बना दिया। तो क्या होगा, ढक्कन को ये मॉलिक्यूल्स टकराएंगे और नीचे आएंगे, है ना। ढक्कन पे जाहिर है ढक्कन पे थोड़ा सा कम तापमान रहता है, टेम्परेचर, तो ढक्कन को वो टकराएंगे और कूल होने के बाद नीचे आएंगे, है ना। तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम लोग? जब भी गैस मॉलिक्यूल्स फिर से लिक्विड बनेंगे तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? कंडेंसेशन। क्या बोलेंगे? कंडेंसेशन। तो बीकर के अंदर देखिए आधा जगह बाकी है, उस आधे जगह में हमको लगता है कुछ है नहीं, है ना। ग्लास पूर्ण भरलेला आहे का अर्धा आहे का रिकामा आहे, है ना। इथे ग्लास अर्धा नाही आहे, अर्ध्या पोर्शनमध्ये आपण chemistry चे स्टुडंट आहोत, आपण म्हणणार अर्ध्या पोर्शनमध्ये लिक्विड आहे, अर्ध्या पोर्शनमध्ये तर वेपर्स आहेत, म्हणजे ग्लास पूर्ण भरलेला है, है ना, ग्लास तो पूरा भरा हुआ है, राइट। तो इसके जो एरिया है, सरफेस एरिया के ऊपर लीड के नीचे, वहाँ पे इथेनॉल के गैसेस या यानी के वेपर्स होंगे। वहाँ पे ये जो प्रोसेस चल रहा है ना, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन, इवेपोरेशन, ये कंटिन्यूअसली होता रहेगा, है ना, कंटिन्यूअसली होता रहेगा। एक स्टेज ऐसा आएगा जहाँ पे <coughs> रेट ऑफ इवेपोरेशन, रेट यानी के स्पीड, रेट यानी के स्पीड, एक स्टेज ऐसा आएगा जहाँ पे rate of evaporation will be exactly equal to rate of condensation. इसका मतलब क्या है बच्चों? कंडेंसेशन और इवेपोरेशन के स्पीड एग्जैक्टली इक्वल होंगे, यानी कि एक पॉइंट पे अगर 10 मॉलिक्यूल ऊपर जाते हैं यानी कि इवेपोरेट होते हैं, एट the same point 10 molecule नीचे आना चाहिए। तो इस पोजीशन, इस वाले सीन को हम लोग क्या बोलते हैं? इक्विलिब्रियम, है ना। तो ये क्या हो गया? इक्विलिब्रियम। क्या हो गया ये? इक्विलिब्रियम। तो इस इक्विलिब्रियम में यहाँ पे जो भी वेपर्स होंगे ना, इस वेपर्स का लिक्विड के सरफेस पे ऊपर कोई ना कोई प्रेशर होगा। वेपर्स है तो प्रेशर लगाएंगे ना, वेपर्स अप्लाई the pressure, क्योंकि उनको जगह लगता है एक्सपांड होने में।
इक्विलिब्रियम के टाइम पे वेपर्स जो कुछ प्रेशर लगाएंगे सरफेस पे उनको बोला जाता है वेपर प्रेशर, राइट। तो वेपर प्रेशर क्या है? At equilibrium the pressure applied या फिर pressure of the vapours which are कहाँ पे? ओवर the liquid, over यानी कि लिक्विड के ऊपर, pressure of the liquid over the pressure of the vapours over the liquid is called as vapour pressure, is called as what? Vapour pressure. ठीक है, ये हो गया वेपर प्रेशर। अब एक्वस टेंशन क्या है? अगर pressure exerted by saturated water vapour है उसको बोला जाता है एक्वस। एक्वस यानी कि पानी, टेंशन यानी कि प्रेशर, उसका सिंबल होता है PAQ। ठीक है, अगर इथेनॉल की जगह पे मैंने पानी के साथ ही एक्सपेरिमेंट किया, that will be called as the aqueous tension. Aqueous यानी कि पानी, टेंशन यानी कि प्रेशर। ठीक है, वो क्या है? पार्शियल प्रेशर, वेपर प्रेशर ही है, लेकिन किसका है? पानी का। जैसे मैंने इथेनॉल का आपको एग्जाम्पल समझा दिया, वैसे ही पानी के बारे में एक्सपेरिमेंट करेंगे। ठीक है, तो वेपर प्रेशर समझ में आ गया। अब देखते हैं डाल्टन्स का लॉ, जिसमें है पार्शियल प्रेशर। पार्शियल प्रेशर क्या है? वो भी एक वेपर प्रेशर ही है, लेकिन वो पार्शियल है। पार्शियल का मतलब क्या होता है? देखिए, आप और मैं, आप में से कोई और मैं, हम दोनों साथ में मिलके या फिर तीनों चारों साथ में मिलके एक कंपनी बनाते हैं ना, <clears throat> कुछ ना कुछ XYZ product बनाएंगे, उसमें कंपनी बनाने के लिए पैसा लगेगा। तो मैं अपने से, जैसे मान लो मैंने 1 लाख दिया, आप में से किसी ने, आप बहुत अमीर है, किसी ने एक 10 लाख दिया, किसी ने 1 CR दिया, किसी ने 2 CR, तो ऐसे करके हर एक ने अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया, राइट। तो इस वाले जो इन्वेस्टमेंट था, इस वाले इन्वेस्टमेंट में मेरा कंट्रीब्यूशन कितना है? 10 लाख। आपका कितना है? 1 CR, 2 CR, 10 CR। तो ये कंट्रीब्यूशन का मतलब क्या है? मैंने अपना पार्ट दिया है ना, this is my part for the total expenditure. Same होता है पार्शियल प्रेशर। अगर हम लोग गैसेस का मिक्सचर देखते हैं, उस मिक्सचर में अलग अलग गैसेस का कंट्रीब्यूशन is उसका पार्शियल प्रेशर। ठीक है, अलग अलग गैसेस का मिक्सचर में हर एक गैसेस का pressure is nothing but the partial pressure. तो अगर मुझे टोटल प्रेशर निकालना है तो क्या हो जाएगा? Total pressure will be sum of the partial pressures of all gases, right. तो यही है अपना डाल्टन का लॉ, है ना। डाल्टन का लॉ क्या है? Total pressure of the mixture of two or more non reactive gases. Non reactive होना बहुत जरूरी है, अगर रिएक्शन करते हैं तो कुछ ना कुछ चेंजेस आ जाएंगे उसमें। Non reactive gases is sum of partial pressures of all gases present in the mixture, है ना। सेम, तो टोटल प्रेशर कैसे आएगा? देखिए, PT will be equal to P1 plus P2 plus P3 and so on, कितने भी हो सकते हैं ना। तो that is the Dalton's law. Total pressure of the mixture of two or more than two gases is always equal to, non-reactive gases is always equal to sum of the partial pressures of all gases present in the mixture. यही यहाँ पे दिखाया है, देखिए P1 is one gas, P2 is another, दोनों को कंबाइन कर दिया तो मिल जाएगा P1 plus P2, right? That is your Dalton's pressure. PT total pressure is equal to P1 plus P2, ठीक है, ठीक है। ये हो गया डाल्टन्स लॉ या फिर Dalton's law of partial pressure. इसके बाद हम लोग देखेंगे एक्वस टेंशन का और टेम्परेचर का रिलेशनशिप। एक्वस टेंशन मतलब मैंने आपको समझाया है यहाँ पे, जब भी आप वेपर प्रेशर कैलकुलेट करोगे पानी का तो उसको बोला जाएगा एक्वस टेंशन। यही एक्सपेरिमेंट करना है। तो इस एक्सपेरिमेंट में क्या होता है, इवेपोरेशन होता है। तो जाहिर है इवेपोरेशन और टेम्परेचर उनका रिलेशन क्या होगा, डायरेक्ट रिलेशन। अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो लिक्विड टू वेपर आसानी होगी ना, लिक्विड को गैस में बनने में, गैस बनने में बहुत आसानी होगी अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे। इसीलिए अगर मुझे एक्वस टेंशन और टेम्परेचर का रिलेशनशिप लिखना है तो वो क्या है, <coughs> direct. So PAQ, aqueous tension is directly proportional to temperature, is directly proportional to temperature. तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी है, टेम्परेचर एंड प्रेशर लिखा है aqueous tension for variety of the gases. अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपका एक्वस टेंशन क्या हो जाएगा, बढ़ता जाएगा। Direct relationship in between the two. इसके बाद जैसे कि मैंने आपको बोला kinetic theory of the gases आपने पढ़ा है इसके पहले, तो उसको लेके या फिर on the base of that and the ideal gas equation we are going to see the deviation from the ideal behaviour of the gases. तो deviation will be observed at the high pressure and low temperature, ये याद रखना है आपको। Deviation is observed at high pressure and low temperature always, ठीक है। डेविएशन यानी कि आइडियल बिहेवियर से कैसे रियल गैसेस अलग है वो चीज़। Real gases does not obey Boyle's law and Charles law under all conditions of temperature and pressure. That's why they are real. Deviation from the gas ideal behavior observed at high pressure and low temperature. ये याद रखो, high is the pressure, low is the temperature. या कंडीशनला आपल्याला रियल गैस बिहेवियर दिसायला मिळतं। देखिए इसलिए प्रेशर वॉल्यूम को प्लॉट किया गया है तो आपने को दिखाई देगा कि real gas and ideal gas उनका ग्राफ अलग अलग है। That means there is deviation of the ideal gas behaviour in case of the real gases, right. तो इसलिए ये वाला एक क्वेश्चन हमेशा आपको पूछा जाता है अपने बोर्ड के पेपर में, बोर्डाच्या पेपरमध्ये असा प्रश्न विचारला जातो, differentiate in between the ideal and the real gases. तो सबसे पहला डिफरेंस क्या होगा, सबसे पहला difference will be Real gases do not obey the gas laws, ideal gases obeys the gas law, है ना। तो that will be the ideal gases strictly obeys the Boyle's and Charles law. तो बॉयल्स एंड चार्ल्स लॉ combined equation मी तुम्हाला सांगितलेलं, PV by nRT is equal to 1 आएगा, है ना, क्योंकि कांस्टेंट है। लेकिन रियल गैसेस के बारे में they don't obey the Boyle's law and Charles law at high temperature and high pressure and low temperature. Therefore PV by nRT का वैल्यू क्या आ जाएगा, not 1, because that's not constant. <clears throat> In case of ideals molecules are perfectly elastic. Elastic का मतलब है अगर कोई भी दो मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को कोलाइड भी होते हैं तो there is no any net change in the collision, right. Due to the collision वो परफेक्टली इलास्टिक होते हैं, राइट। लेकिन रियल गैसेस में the molecules are not perfectly elastic. In case of ideal gas molecules के बीच में कोई भी अट्रैक्शन नहीं होता। जैसे कि हमने अलग अलग मॉलिक्यूल्स के अट्रैक्शन देखे, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन देखे, उस फोर्सेस की वजह से आइडियल गैस बिहेवियर में चेंजेस आ सकते हैं, डेविएशन आ सकता है। आइडियल गैसेस में no any attraction और repulsion between the gas molecules. Collision without loss of kinetic energy takes place, ठीक है। अगर कोलिजन होता भी है उसमें कोई भी एक लॉस या गेन ऑफ एनर्जी नहीं होगा, राइट। लेकिन गैसेस के बारे में इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन is present, अलग अलग पांच प्रकार के अट्रैक्शन हमने देखे हैं। Hence collision takes place with loss of kinetic energy, यानी कि अगर एक गैस मॉलिक्यूल स्पीड से आ रहा है, दूसरा अनदर स्पीड, अगर वो दोनों एक दूसरे से टकराते हैं तो उनका स्पीड कम होता है। स्पीड को ही हम लोग क्या बोलते हैं, kinetic energy of the gases. Actual volume of the gas is negligible as compare to total volume of the gas. गॅसच्या मॉलिक्यूलचा, single गॅसच्या मॉलिक्यूलचा अगर वॉल्यूम देखे तो that is completely negligible as compare to the total, पूरा वॉल्यूम ऑफ the gas के कंपैरिजन में उसका वॉल्यूम बहुत ही निग्लिजिबल होता है। लेकिन यहाँ पे actual volume of the individual या फिर single gas is significant at high temperature, high pressure and low temperature for the real gases. Then ideal gases do not undergo the liquefaction at even at low temperature, but continually obeys to Charles law and finally occupies the zero volume at -273 degree Celsius. ये बहुत आइडियल बिहेवियर, ये कहीं पे भी हमने को दिखाई नहीं देगा because that is the ideal behaviour. Ideal gases कभी भी लिक्विफैक्शन नहीं दिखाते, लिक्विफाई नहीं होते। म्हणजे <clears throat> जर आपण गॅसेसला कॉम्प्रेस केलं या फिर उनका टेम्परेचर घटाया है ना, प्रेशर बढ़ाया टेम्परेचर घटाया, तो क्या होता है गैसेस का लिक्विफैक्शन। याचं सिंपल आहे, उदाहरण देते तुम्हाला। आपण घरी जो सिलेंडर वापरतो, गॅस सिलेंडर है ना, LPG वापरतो आपण, त्याचा अर्थ काय असतो, लिक्विफाईड पेट्रोलियम गॅस, बरोबर। लिक्विफाईड पेट्रोलियम गॅस म्हणजे काय, त्याला लिक्विफाय केलं जातं। लिक्विफॅक्शन म्हणजे काय, तो तर गॅस असतो ना, पेट्रोलियम गॅस, नॅचरली त्याची physical state is the gas. त्याला कॉम्प्रेस केलं जातं आणि आपल्या सिलेंडरमध्ये भरला जातो. मग तो कशामध्ये कन्वर्ट होतो? लिक्विडमध्ये. That is why 15 लीटरपर्यंत आपल्या सिलेंडरमध्ये गॅस बसू शकतो. अदरवाइज कितना बड़ा सिलेंडर लगता और कितना हर दिन में एक सिलेंडर बदलना पड़ता अपने गैस सिलेंडर के लिए, है ना, कुकिंग के लिए. लेकिन लिक्विफैक्शन की वजह से बहुत ज़्यादा गैस कम वॉल्यूम लिक्विफाइड फॉर्ममध्ये आपण सिलेंडरमध्ये भरलेला असतो. त्याच्यामुळे पण ते कसलं बिहेवियर आहे? That is the real gas behaviour. Ideal gas को आप कितना भी कॉम्प्रेस करो, कितना भी उसका टेम्परेचर नीचे लाओ, इवन एट -273 C degree, 0 degree म्हणजे 273 सेल्सिअस असतं, -273 मतलब समझिए कितना कम है ना. उस टेम्परेचर पे भी आपको क्या मिलेगा? नहीं, लिक्विफैक्शन नहीं मिलेगा for the ideal gases. Real gases undergo the liquefaction. Such a gas does not exist, ऐसा गैस एग्जिस्ट ही नहीं करता. That's why it is the ideal gas and real gases do exist, है ना. So many examples you can write on oxygen, nitrogen, helium, ammonia, carbon dioxide, जो आपको चाहे आप सभी एग्जाम्पल यहाँ पे लिखो, क्योंकि दुनिया में जो भी कोई गैसेस प्रेजेंट है वो सारे के सारे क्या होते हैं? Real gases. Ideal gas does not exist in the nature. ठीक है, समझ में आ गया? ये डिफरेंस जो है ये आपके बोर्ड के एग्जाम में 4 मार्क के लिए पूछा जाता है, ठीक है, या फिर कभी कभी 3 मार्क के लिए. तो accordingly you have to write down the different pointers. देखिए, जो डेविएशन देखा जाता है आइडियल गैस बिहेवियर से, उसको मेजर करने के लिए, है ना, या फिर उसको क्वांटिफाई करने के लिए एक फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है, that is called as the compressibility factor. ठीक है, उसका सिंबल होता है capital Z. Capital Z is the compressibility factor का symbol. Real gas behaviour show ideal या फिर रियल गैसेस जब भी आइडियल बिहेवियर शो करते हैं, when pressure approaches zero, deviation from the ideal behaviour measure किया जाता है by using the factor called as capital Z. Capital Z का states of matter में मीनिंग है compressibility factor. Capital Z in the atomic structure is the atomic number, तो कंफ्यूजन नहीं चाहिए यहाँ पे। यहाँ पे capital Z is the compressibility factor. ठीक है, वो क्या करता है? वो अपने रियल गैस बिहेवियर को एक्सप्लेन करता है, मेजर करता है, क्वांटिफाई करता है। मतलब क्या, देखिए उसको कैसे निकालते हैं, कैलकुलेट कैसे किया जाता है, फॉर्मूला है Z is equal to PV divided by nRT। ठीक है, Z is equal to PV divided by nRT। हा फॉर्म्युला वापरून Z मतलब कॉम्प्रेसिबिलिटी फॅक्टर हम लोग कॅल्क्युलेट करू शकतो, राईट। याच्यावरती पण न्यूमेरिकल्स येतात CET मध्ये। सिंपल ये फॉर्मूला यूज करना है और Z find out करना है।
उसके बाद देखते हैं लिक्विफैक्शन ऑफ the gases. देखो लिक्विफैक्शन का मतलब मैंने आपको समझाया, to convert the gas into the liquid at by applying different criteria. For an example, you can lower down the temperature या फिर you can increase the pressure, right. तो देखो इसलिए यहाँ पे दो क्रिटिकल कांस्टेंट आपने को दिखाई देंगे। क्रिटिकल यानी कि they are related to the liquefaction, है ना। तो देखो सबसे पहले <clears throat> temperature above which liquid cannot be या फिर gas cannot be liquefied by increasing the pressure या फिर कुछ भी करो, दुनिया भर का आपको जो चीज़ चाहिए वो करो, लेकिन फिर भी आप क्या कर नहीं पाओगे, उस टेम्परेचर के अबव ऊपर, उस टेम्परेचर के ऊपर आप कभी भी गैस को, रियल गैस को लिक्विफाई नहीं कर पाओगे। ऐसे टेम्परेचर को क्या बोलेंगे? क्रिटिकल टेम्परेचर, TC, है ना, capital T C small at the subscript, है ना। या टेम्परेचरच्या वरती म्हणजे त्याच्या पुढे तुम्ही कधीही कितीही प्रेशरमध्ये चेंजेस करा, वाढवा प्रेशर, काही करा, पण तुम्ही गॅसला लिक्विफाय करू शकत नाही। That is the critical temperature. Critical पर्यंतच you can do the liquefaction, ठीक है। <clears throat> दूसरा देखिए, the molar volume at critical temperature will be the critical volume, है ना। Molar volume at this temperature will be the critical volume आणि the pressure at the critical temperature is the critical pressure, ठीक है। Pressure at that critical temperature is called as the critical pressure. आता हे VC, PC आणि TC याचे डेफिनेशन पण लक्षात ठेवायचे, 1 मार्कच्या शॉर्ट आन्सरमध्ये विचारले जातात, ठीक है। अब इसी के साथ अपना गैसियस स्टेट खत्म होता है। तो गैसियस स्टेट के बाद हम लोग डिस्कस करेंगे the liquid state. Liquid state में लिक्विड स्टेट की प्रॉपर्टीज हमने पहले ही देखी है कि कैसे वो इंटरमिटेंट होते हैं in between solids and gases. As far as the compression expansion is concerned, intermolecular forces are concerned, या फिर arrangement of the particles is concerned, volume, density, shape, so many factors are concerned. Liquid क्या होते हैं? सॉलिड्स और गैसेस के बीच में होते हैं, राइट। तो देयरफॉर उनकी प्रॉपर्टी भी अकॉर्डिंगली ही होती है in between the solids and gases. One by one liquids की सारी प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे। सबसे पहला प्रॉपर्टी है वेपर प्रेशर, जो मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन कर लिया है एक्वस टेंशन के टाइम। फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं by using this diagram which is given in your book. देखो वेपर प्रेशर है, यानी कि <clears throat> pressure calculate करने के लिए you can use two apparatuses या फिर इंस्ट्रूमेंट, जिसका नाम है बैरोमीटर या फिर मैनोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे मैनोमीटर, मर्क्यूरी मैनोमीटर यूज किया है, जिसमें मर्क्यूरी लेवल यूज किया, मेजर किया जाता है आप by for calculating the vapour pressure. वही एक्सपेरिमेंट है जो मैंने आपको समझाया था। Let's see this experiment. देखो इन्होंने क्या किया है, एक ढक्कन वाला वेसल यानी कि क्लोज्ड वेसल लिया है, है ना, सो that vapours बाहर ना जाए, क्लोज सिस्टम किया है, बराबर। उसमें एक लिक्विड भरा है, बराबर, जैसे हमने इथेनॉल भरा था, वो लिक्विड क्या करेगा, इवेपोरेट भी करेगा, कंडेंस भी करेगा। सेम एक्सपेरिमेंट देखिए, upward arrow is the evaporation, downward arrow is the condensation. Due to this evaporation condensation, evaporation condensation क्या होगा, लिक्विड के ऊपर, सरफेस के ऊपर वेपर जमा होंगे, है ना। वो वेपर्स क्या करेंगे, प्रेशर एग्जर्ट करेंगे, क्योंकि हर एक गैस क्या करता है, गैसेस को उनका रैंडमनेस बहुत ज़्यादा होता है, वो बैचलर्स होते हैं, वो शादीशुदा नहीं होते, तो एक जगह पे नहीं बैठते, वो हमेशा उड़ जाते, घूमते रहते। तो मतलब है उनको घूमने के लिए, पसरने के लिए, एक्सपांड होने के लिए क्या लगता है, जगह। तो वो क्या करते हैं, प्रेशर अप्लाई करते हैं ना एक्सपांशन के लिए। तो देखो यहाँ पे वेपर्स क्या करेंगे, प्रेशर यानी कि वो बाहर एस्केप करेंगे। तो यहाँ पे देखिए वो प्रेशर एस्केप करके कहाँ जाएंगे, यहाँ पे, और मर्क्यूरी मैनोमीटर पे अपने को क्या मिलेगा, रीडिंग मिलेगा। And the difference before the evaporation and after the evaporation, that will be called as the vapor pressure. This difference है ना, that will be called as the vapor pressure. तो वेपर प्रेशर को डिफाइन कैसे करेंगे, the pressure of the gases या फिर vapours above the liquid is called as the vapour pressure. Vapour आज कुठे असणार आहेत, लिक्विडच्या वरती, तर लिक्विडच्या वरती वेपरचं जे प्रेशर असेल that is the vapour pressure. आणि प्रोसेस काय आहे, evaporation condensation, evaporation condensation continuously until the equilibrium is reached. मैंने वो पहले ही सब लिख के दिया है आपको, यहाँ पे जस्ट फिर से एक बार था, so that's why I explain this to you, ठीक है। Vapour pressure is the first property. Factors affecting vapour pressure, nature of liquid. दो टाइप के लिक्विड्स रहते हैं यहाँ पे, एक है वोलाटाइल, दूसरा है नॉन वोलाटाइल, ठीक है। नॉन वोलाटाइल, वोलाटाइल्स के एग्जांपल्स मैं आपको बता दूं, जैसे पानी भी कंसिडर किया जाएगा क्योंकि वो भी वेपर प्रेशर क्रिएट करेगा। उसके बाद ethanol, then methanol, methanol, उसके बाद ईथर, एसीटोन एटसेट्रा, बहुत सारे, ठीक है। तो ये क्या है, ये है सभी वोलाटाइल लिक्विड्स। वोलाटाइल का मतलब क्या है, वो उड़ जाते हैं, है ना। जैसे कि अगर सैनिटाइजर ले लो, है ना, सैनिटाइजर में अल्कोहल रहता है, अगर सैनिटाइजर हाथ में लगाते हैं हम लोग तो वो विद इन हाफ मिनट वो ड्राई होता है हाथ, मतलब वो उड़ जाता है। लेकिन पानी से अगर हम लोग हाथ धोते हैं तो हमको वो वाइप आउट करना पड़ता है, राइट। तो यहाँ पे पानी का टेम्परेचर, बॉइलिंग पॉइंट टेम्परेचर ज़्यादा है, लेकिन इथेनॉल का या फिर बाकी लोगों का कमी है। तो टेम्परेचर अगर 100 से कम होगा, so those substances will be called as the volatile substances. They can undergo the evaporation on their own very easily, है ना, बहुत आसानी से वो क्या कर सकते हैं, इवेपोरेट कर सकते हैं अपने आप को। नॉन वोलाटाइल क्या होंगे, which are not able to undergo the evaporation. जिनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, boiling point will be greater than 100 degree Celsius, ठीक है, boiling point will be greater than. इसका एक परफेक्ट एग्जांपल है ऑयल। ऑयल अगर आप कितना भी you keep it on the platform of your kitchen for 10-15 कितने भी दिन रखो, वो इवेपोरेट नहीं करेगा, वो वैसा का वैसा रहेगा। ऑन the other hand अगर आप पानी का ग्लास रखो और 10-15 दिन उसको ऐसे ही छोड़ दो तो वो क्या करेगा, इवेपोरेट करेगा। कुछ दिनों बाद आपको उसका वॉल्यूम कम नजर आएगा, राइट। तो that is the difference between volatile और नॉन वोलेटाइल। तो हमारे इस प्रोसेस में क्या चाहिए अपने को, इवेपोरेशन चाहिए, है ना। इवेपोरेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो that is why ऐसे सब्सटेंसेस जो आसानी से इवेपोरेट करेंगे वो अपने को क्या देंगे, वेपर प्रेशर अच्छा देंगे, है ना। तो vapour pressure for the volatile substances is greater, vapour pressure for the non volatile बहुत बार होता ही नहीं है, क्योंकि वेपर्स ही नहीं होते तो वेपर प्रेशर कहाँ आएगा, है ना। तो वोलेटाइल सब्सटेंस होना बहुत ज़रूरी है to have the vapour pressure, ठीक है। दूसरा है टेम्परेचर। अब देखो temperature and evaporation they are directly related to each other, है ना। जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना इवेपोरेशन फास्ट होगा, यानी कि गर्मी के मौसम में पानी जल्दी इवेपोरेट होता है ना। अगर गर्मी के मौसम में पानी एक प्लेट में रखो और उसको 2 दिन तक भूल जाओ तो पानी इवेपोरेट हो जाएगा। लेकिन वो ही बारिश के मौसम में या फिर ठंडी के मौसम में क्या होगा, उसको थोड़ा टाइम लगेगा, right. Temperature and evaporation are directly proportional to each other, therefore temperature and vapour pressure VP they are also directly proportional to each other. जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना वेपर प्रेशर ज़्यादा आएगा। उसके बाद नेक्स्ट वाला प्रॉपर्टी देखते हैं। This is also very interesting property of the liquids, that is surface tension. Surface के ऊपर जो टेंशन है that is the surface tension. उसको एक बहुत ही सिंपल एक्सपेरिमेंट के यूज करके हम लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं। देखो एक पानी का बीकर लिया है सिंपल सा, तो पानी के बीकर में देखो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स नीचे होंगे बॉटम में, बहुत सारे मिडल में होंगे और बहुत सारे मॉलिक्यूल्स कहाँ होंगे, सरफेस पे, बराबर। तो हम लोगों को यहाँ पे मिडल में जो मॉलिक्यूल्स हैं और सरफेस उनके बारे में सोचना है। तो सबसे पहले मैं इस मिडल वाले मॉलिक्यूल्स के बारे में आपको बताती हूँ, ठीक है। देखो ये है वो मिडल वाला मॉलिक्यूल, बराबर। अब देखिए हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था शुरू में इस लेक्चर के, that was the intermolecular forces of attraction.
कभी भी दो मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के पास आते हैं, जब भी वो कंपाउंड फॉर्म करते हैं, उसका मतलब है उनके बीच में अट्रैक्शन है। जैसे कि इथेनॉल के मॉलिक्यूल एक साथ, you know they are we are able to store ethanol in the bottle, bottle में उसको स्टोर कर पाते हैं, यानी कि मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या है, अट्रैक्शन है, है ना। तो अट्रैक्शन है तो जाहिर है कुछ ना कुछ तो रिलेशनशिप होगा in between the two molecules. ये एक मॉलिक्यूल देखो जिसको मैंने रेड डॉट बनाया है ना, I have made a red dot for this molecule. ये मॉलिक्यूल अपने आसपास जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे उसके नेबर्स, उनके साथ क्या होगा, उसका अट्रैक्शन होगा, right. It will experience the attractive forces, या फिर उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस, है ना। तो उस इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स की वजह से क्या होगा, वो सारे उसके नेबर उसको उसकी तरफ, उनकी तरफ अट्रैक्ट करेंगे, अट्रैक्शन होगा, है ना। तो देखो <clears throat> एक नेबर ऊपर बैठा है, वो उसको यहाँ से अट्रैक्ट करेगा, लेकिन उसके एग्जैक्टली अपोजिट एक और नेबर नीचे बैठा है, वो ऐसे अट्रैक्ट करेगा। सिमिलरली एक नेबर राइट को अट्रैक्ट करेगा, दूसरा एग्जैक्टली लेफ्ट पे। सिमिलरली यहाँ पे इन the opposite direction अपने को क्या मिलेगा, अट्रैक्शन देखने को मिलेगा। मतलब एक ही मॉलिक्यूल को उसके चारों तरफ से, ऑल the sides की तरफ से उसको क्या किया गया है, अट्रैक्ट किया गया है। तो नेट फोर्स क्या होगा, नेट रिजल्ट क्या होगा, जीरो, है ना, जीरो रिजल्ट होगा। जैसे मान लो एक रस्सी को दोनों भी साइड के जैसे मान लो कि दो खली है अपने पास, है ना, the great Khali, the great Indian Khali, जो WWE या WWF में इंडिया से खेलते हैं। तो ऐसे मान लो, मैंने देखा नहीं है वैसे, लेकिन मैंने सुना है उनके बारे में न्यूज़पेपर या फिर टीवी में। तो देखो वो माना जाता है कि बहुत पावरफुल है। मान लो रस्सी के दोनों तरफ वही है, है ना, खली नंबर 1 खली नंबर 2, तो दोनों भी रस्सी को खींचेंगे, नेट इफेक्ट क्या होगा, जीरो। रस्सी ना इस तरफ जाएगी ना उस तरफ, net effect will be zero. Same यहाँ पे भी इस मॉलिक्यूल को उसके चारों ओर से दूसरे मॉलिक्यूल्स क्या कर रहे हैं, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस बनाना चाह रहे हैं, है ना, बना रहे हैं, तो नेट रिजल्ट हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे इसको क्या बोला जाएगा, ये मॉलिक्यूल कहाँ पे है, बीच में है, उसको बोला जाता है molecule in the bulk, it experience a balanced force. Force तो है लेकिन वो क्या है, बैलेंस्ड है, net result is zero. But अगर मैं सरफेस की बात करूं, सरफेस के लिए I will use this colour. देखो अगर इस मॉलिक्यूल की बात करूं, इसको नीचे की ओर प्रेशर आ रहा है, फोर्स आ रहा है, इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, लेफ्ट आ रहा है और राइट आ रहा है, लेकिन ऊपर कोई आ रहा है क्या? ऊपर तो कोई मॉलिक्यूल है नहीं, है ना, ऊपर कोई मॉलिक्यूल है नहीं क्योंकि ये मॉलिक्यूल सरफेस पे है।
ऊपर से इसको कोई भी फोर्स एक्सपीरियंस नहीं कर रहा है, है ना, यानी कि ये मॉलिक्यूल को नीचे की तरफ ज़्यादा फोर्स एक्सपीरियंस किया जाएगा, है ना। It will experience the imbalance force, है ना। It will experience, molecule at the surface will experience imbalanced force, है ना। क्यों? क्योंकि ऊपर की तरफ कोई भी उसको फोर्स नहीं लगा रहा है, बराबर। इसलिए हमेशा आप देखिए, जब भी आप ग्लास में, बीकर में, कंटेनर में पानी लाते हो तो वहाँ पे आपको ऐसे दिखाई देगा, जैसे कि ये बीकर है या फिर ग्लास है, पानी का लेवल ऐसे होगा, है ना, पानी का लेवल ऐसे, ऐसा पूरा स्ट्रेट नहीं होगा, ऐसे होगा, कर्वेचर में होगा, है ना। और इसीलिए हम लोग जब भी पिपेट में या फिर बीकर में ऐसे होता है ना, तो इसको बोला जाता है लोअर मिनिस्कस। हम लोग क्या क्या मेजर करते हैं? अगर मुझे इसका वॉल्यूम मेजर करना है तो मैं क्या करती हूँ, लोअर मिनिस्कस, मतलब नीचे वाला लाइन मेजर करती हूँ, है ना। ये क्यों होता है, ये से पानी नीचे क्यों खींचा जाता है? Due to the surface tension. ये जो यहाँ पे मॉलिक्यूल्स को ऊपर टेंशन आता है ना, है ना, इम्बैलेंस फोर्स की वजह से जो टेंशन उसको नीचे की तरफ खींचता है, that is called as the surface tension, है ना। तो ये क्या है, फोर्स है, force acting per unit area या फिर per unit length perpendicular to the line drawn at the surface at the liquid. Surface के ऊपर लाइन ड्रॉ किया है, है ना, सरफेस के ऊपर के साइड पे कोई भी फोर्स नहीं है क्योंकि कोई मॉलिक्यूल है ही नहीं, नीचे की तरफ है तो मॉलिक्यूल क्या करेंगे, नीचे वाले वो सरफेस वाले मॉलिक्यूल को नीचे की तरफ फोर्स अप्लाई करेंगे, खींचेंगे, तो पानी नीचे जाता है, that is called as the surface tension. तो वो क्या है, सरफेस टेंशन मतलब है फोर्स है, force acting per unit length perpendicular to the surface of the liquid is called as the surface tension. समझ में आ गया आपको surface tension. Then next property या फिर ये लास्ट प्रॉपर्टी भी बोला जा सकता है लिक्विड्स का, that is the viscosity. ठीक है, अब देखिए विस्कोसिटी का मतलब मैं आपको समझाती हूँ। इसका एक्सपेरिमेंट भी आप करोगे अपने chemistry के प्रैक्टिकल्स में, फिजिक्स में भी इसको विस्कोसिटी का एक एक्सपेरिमेंट है आपके लिए। वो क्या है देखिए, मान लो मैंने दो ब्यूरेट लिया है, ठीक है, मान लो मैंने क्या किया है, दो ब्यूरेट लिया है, ठीक है, ये एक ब्यूरेट है, ठीक है, ये एक ब्यूरेट है, इसका नोजल वगैरह मैं नहीं ड्रॉ करती, और दूसरा एक ब्यूरेट है, ठीक है। एक ब्यूरेट में मैंने क्या भर दिया है, एक ब्यूरेट में मैंने एकदम गाढ़ा वाला ऑयल भर दिया है ना, एकदम थिक वाला ऑयल मैंने भर दिया इसमें, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या भर दिया है, ये क्या है, यहाँ पे ऑयल है, है ना। और दूसरी जगह पे मैंने क्या भर दिया है, यहाँ पे मैंने पानी भर दिया, वाटर भर दिया, राइट। अब मेरे पास एक मेटल का स्पीयर है, मेरे पास क्या है, एक मेटल का स्पीयर है ऐसा, है ना। This is the metal sphere, metal sphere, right. मैं उसको क्या करूँगी, मैं पहले इस वाले ब्यूरेट में डालूंगी। जब भी मैं उसको डालूंगी मैं स्टॉप वॉच चालू करूंगी, I will start the stop watch. और इसको नीचे आने तक, जैसे मान लो ये लेवल मैंने डिसाइड कर लिया है, इसको नीचे आने तक कितना टाइम लगता है मैं वो स्टॉप वॉच में नोट करूंगी। जैसे ही मैं वो स्पीयर को डालती हूँ, स्टॉप वॉच स्टार्ट करूंगी, जहाँ पे मेटल यहाँ पे आता है मैं स्टॉप वॉच बंद कर दूंगी। ऐसे मान लो इसको 20 सेकेंड्स लगे, कितने लगे, 20 सेकेंड्स। वही एक्सपेरिमेंट मैं अभी ऑयल के साथ करूंगी, मेटल को डालूंगी, एग्जैक्टली उसी पॉइंट पे स्टॉप वॉच चालू करूंगी, मेटल यहाँ पे आते ही मैं बंद कर दूंगी, इसको लगेंगे 40 सेकेंड, ठीक है। उसका मतलब क्या है, ऑयल का जो थिकनेस होता है, ऑयल का जो गाढ़ापन होता है वो बहुत ज़्यादा था, इसलिए मेटल स्पीयर को नीचे आने के लिए ज़्यादा टाइम लगा, राइट। लेकिन पानी के बारे में वैसा नहीं था, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं थी, नो हर्डल नो ऑब्स्टैकल, इसलिए मेटल स्पीयर बहुत ही आसानी से नीचे आ गया कम समय में, बराबर। इस प्रॉपर्टी को विस्कोसिटी बोलते हैं, या फिर this property या फिर this observation is due to the viscosity, है ना, यानी कि गाढ़ापन, है ना। तो ऑयल ज़्यादा विस्कस होता है, पानी कम विस्कस होता है, यानी कि ऑयल को आपको पता है, ऑयल का प्रॉपर्टी आपको पता है, उसका गाढ़ापन ज़्यादा होता है, सब थिकनेस होता है, स्टिकीनेस होता है, that is called as the viscosity. अब ये विस्कोसिटी किस किस वजह से होता है, ये विस्कोसिटी होता है लेयर्स के बीच में का फ्रिक्शन की वजह से। जैसे मान लो एक लिक्विड है, ऑयल है जैसे, है ना, तो ये ऑयल्स के ये अलग अलग लेयर्स होंगे मॉलिक्यूल्स के, इसके बीच में मॉलिक्यूल्स है, राइट। तो क्या होता है, इनके बीच में क्या होता है, ज़्यादा फ्रिक्शन होता है, है ना, ज़्यादा क्या होता है, फ्रिक्शन होता है। तो जब भी ये हम लोग पोर करते हैं या फिर इनमें कुछ चीज़ें डालते हैं तो सक्सेसिव लेयर्स के बीच में बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन होता है, फोर्स होता है, that is resistant to the flow of liquid. Flow of liquid यानी कि फ्लूइडिटी के लिए वो क्या करता है, रेजिस्ट करता है। अगर मैं पानी को ऐसे फैला दूँ ज़मीन पे, फर्श पे, पानी बहुत आसानी से फैलेगा, लेकिन अगर ऑयल को मैं ऐसे फैला दूँ तो ऑयल ज़्यादा टाइम लेगा फैलने के लिए, फ्लूइडिटी उसका ज़्यादा नहीं होगा पानी के कंपैरिजन में। वो किस लिए, that is due to the viscosity, है ना, that is due to the viscosity. और हम लोग क्या बोलते हैं, ऑयल्स are more viscous या फिर viscous as compare to the water, ठीक है।
इसी के साथ विस्कोसिटी के साथ ही अपने प्रॉपर्टी खत्म होते हैं लिक्विड्स के। विस्कोसिटी के बारे में उसके यूनिट्स याद रखना बहुत ज़रूरी है। यूनिट्स के ऊपर एक क्वेश्चन आया था पास्ट ईयर PYQ में अपने MHT CET के, that's why मैंने उसके यूनिट ऐड कर दिए यहाँ पे। तो विस्कोसिटी जो प्रॉपर्टी है वो in terms of viscosity coefficient या फिर कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ईटा, ये जो एन जैसा दिख रहा है ये एन नहीं है, इसका थोड़ा सा ये वाला लाइन नीचे ड्रॉ करो, इसको कैसे प्रोनाउंस करोगे, ईटा, ठीक है। ये क्या है, ये है विस्कोसिटी कोएफिशिएंट या फिर coefficient of viscosity, coefficient of viscosity. Viscosity property को मेजर करने के लिए हम लोग ईटा का इस्तेमाल करते हैं, राइट। दो यूनिट है उसके, SI and CGS, दोनों याद रखना है। SI में उसको बोला जाता है newton second per metre square आणि CGS मध्ये त्याला म्हणायचं पॉइज, POISE, ये याद रखो वर्ड POISE, poise. तो कन्वर्जन भी देखो, 1 poise is equal to 1 gram per centimetre per second आणि it is equal to 10 - 1 kg per metre per second, है ना। देखो अगर ग्राम को किलोग्राम में, सेंटीमीटर को मीटर में करोगे तो you have to add the 10 power -1 to that, right. तो these are the unit conversions for the viscosity. Poise ये यूनिट याद रखो in the CGS unit. Viscosity या फिर coefficient of viscosity eta is expressed in terms of the poise, ठीक है, समझ में आ गया। इसी के साथ साथ लिक्विड्स की प्रॉपर्टी खत्म होती है एंड अपना chapter states of matter, liquids and gaseous state या फिर gaseous state and liquids is also over, ठीक है। इसी चैप्टर को लेके हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। उसके पहले मैं थोड़ा सा आपको कंक्लूजन में रिवाइज कर लूँ कि हमने क्या क्या पढ़ा। तो हमने स्टार्ट किया था differences between solid, liquids and gases के साथ। उसके बाद हमने देखा था the meaning of intermolecular forces, अलग अलग प्रकार के 5 फोर्सेस हमने देखे, है ना। उसमें आता था सबसे पहले हमने देखा डायपोल डायपोल इंटरेक्शन, उसके बाद देखा आयन डायपोल इंटरेक्शन, उसके बाद देखा लंदन फोर्सेस या फिर लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस, उसके बाद हमने देखा हाइड्रोजन बॉन्डिंग एज वेल। तो ये सारे फोर्सेस हमने देखे one by one, intermolecular force of attraction along with their examples. उसके बाद हमने देखा the properties of the gases, जिसमें <clears throat> some properties were the physical properties, some properties were the measurable properties, उनके फॉर्मूला हमने देखे। उसके बाद गैस लॉज देखे, 4 गैस लॉज देखे। पहले स्टार्ट किया बॉयल्स लॉ के साथ, टेम्परेचर कांस्टेंट रखे, पीवी को चेंज कर दिया। फिर उसके बाद देखा चार्ल्स लॉ, फिर उसके बाद देखा गे-लुसैक्स लॉ, राइट। और लास्ट वाला जो था that was the Avogadro's law, जिसमें हमने वॉल्यूम और एन नंबर ऑफ मोल्स के बीच में का रिलेशनशिप देखा।
इसके बाद हमने कंबाइंड गैस लॉ भी देखा, आइडियल गैस इक्वेशन भी हमने डिराइव कर लिया। उसके बाद relationship between the molar mass, density, pressure भी देखा। फिर उसके बाद Dalton's law of partial pressure देखा, जिसमें हमने एक्वस टेंशन यानी कि वेपर प्रेशर का कंसेप्ट भी पढ़ा। <clears throat> उसके बाद हमने लिक्विड के प्रॉपर्टीज देखे वन बाय वन। फिर deviation of gas law, ideal gas behaviour वो भी पार्ट देखा, जिसमें हमने कॉम्प्रेसिबिलिटी फैक्टर देखा था। लिक्विड्स में उसके अलग अलग प्रॉपर्टी स्टार्ट किए थे वेपर प्रेशर के साथ, फिर surface tension and then viscosity. तो ये सारा पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया in the chapter states of matter. अब उसके क्वेश्चन देखते हैं। Some questions I have listed for you, let's see one by one. So few questions of these are from the PYQ, है ना, they are PYQ past year question papers. So and some of them are totally new. Let's see the first one, unit of the viscosity. CGS unit is poise, ठीक है। इसमें जो डाइन्स आता है that is not the unit of viscosity, that is related to the dipole moment, ठीक है। <clears throat> Then उसके बाद let's see the next one. At constant temperature the product of pressure and volume of a given amount of gas is constant, that is called as. देखिए ये क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, PV variable है। तो मैंने क्या बताया, प्रेशर वॉल्यूम अगर वेरिएबल टेम्परेचर कांस्टेंट है तो that is Boyle's law, PV is equal to constant. Next question देखते हैं, rate of diffusion of gas is inversely proportional to the square root of its molecular mass, ठीक है, inversely proportional to square root of the molecular mass. Non ideal gases approach ideal behaviour under high temperature and low pressure, ठीक है। हाई टेम्परेचर आणि लो प्रेशरला ते काय करतात, आयडियल गॅस बिहेवियर दाखवतात। आणि याच्याच उलटं हाय प्रेशर आणि लो टेम्परेचर असेल तर ते रिअल गॅस बिहेवियर दाखवतात। अच्छा ये देखो, at 25 degree Celsius is the temperature, 730 mm is the pressure, 380 ml of dry oxygen was collected. If the temperature is constant, what volume will oxygen occupy at 760 mm? है ना, खूप सोपं आहे। कोणता लॉ वापरणार इथे तुम्ही? देखो टेम्परेचर is constant है ना, तो बॉयल्स लॉ यूज करेंगे। तो बॉयल्स लॉ का इक्वेशन क्या है बताइए? Yes, Boyle's law PV is equal to constant, बराबर। दो अलग अलग कंडीशन दिए हैं, है ना, तो मैं क्या यूज करूंगी, P1 V1 is equal to P2 V2, है ना। देखो तो P1 V1 put करते हैं। P1 क्या है, पहला प्रेशर क्या है 730 mm इंटू V1 कितना है उसके लिए 380 380 is equal to P2 कितना है, P2 है 760 and V2 we have to find out, है ना, V2 we have to find out. तो V2 will be equal to what, V2 will be equal to 730 into 380 divided by 760, ठीक है, डिवाइडेड बाय 760। देखो अभी इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए अभी थोड़ा सा अगर इसको थोड़ा सा ऑब्जर्व आप करो तो <clears throat> 730 और 760 उसमें ज़्यादा फर्क है नहीं, राइट। 730 यानी 760 ह्याच्यामध्ये जास्त फरक नहीं है, 30चा तर फरक है। तो अगर मान लो ये कैंसिल आउट हो गए ना, ऐसे मान लो, देखो यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर तो नहीं चाहिए अपने को, ऑप्शन दिए हैं उसमें से एक सिलेक्ट करना है। तो ऐसे मान लो ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल आउट हो गए हैं ना, ऐसे मान लो। देखो वैसे तो ऐसा होगा नहीं क्योंकि नीचे डिनोमिनेटर बड़ा है, तो ये आंसर जाहिर है एक मतलब एग्जैक्टली 1 नहीं आएगा, कुछ ना कुछ तो नीचे बचेगा, है ना, कुछ ना कुछ तो नीचे बचेगा। मान लो नीचे जैसे कि 0.2 या फिर ऐसे कुछ तो बचा है ना, I don't know exactly, कुछ तो बचा है ना, और बचा क्या है उसके साथ 380, तो 380 और नीचे समथिंग समथिंग इन the denominator, यानी कि अपना आंसर 380 से कम होगा, ये तो आप मान रहे हैं, right. 730 760 nearly equal to each other, लेकिन 760 ज़्यादा है तो डिनोमिनेटर में कुछ ना कुछ तो बचेगा। तो 380 को कुछ ना कुछ से अगर आप डिवाइड करोगे तो आंसर कितना आएगा, 380 से कम, यानी कि एक ही है ऑप्शन में 380 से कम, that is the 365, ठीक है, that is the 365, यानी कि ऑप्शन ए। ऐसे ही ऑप्शन दिए जाएंगे आपको सीईटी में जो आप कैलकुलेटर यूज ना किए बगैर सॉल्व कर पाओगे, ठीक है, समझ गए आप लोग। तो ऐसे करेंगे अप्रोक्सीमेशन करके आप जो भी सॉल्व कर पाएंगे। आपको कभी भी ऐसा कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा सीईटी में या फिर नीट या फिर जेई में, ऐसे ही पूछेंगे जो आप कर सकते हैं विदाउट यूजिंग the कैल्सी। देखिए नेक्स्ट क्या है, ओके आइडियल गैस है 2 मोल्स, ठीक है, तो आइडियल गैस इक्वेशन क्या है बताइए, PV is equal to nRT, है ना, तो N की जगह क्या रखेंगे हम लोग, 2RT, है ना, PV is equal to 2RT। तो देखिए PV is equal to 2RT, that is option C is the correct answer. Next question देखते हैं, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस इन लिक्विड। देखिए मैंने आपको हमेशा बताया सॉलिड, लिक्विड और गैसेस, इनमें इंटरमोलिकुलर फोर्सेस कैसे होते हैं, सॉलिड में सबसे ज़्यादा, लिक्विड में उससे कम, गैसेस में सबसे कम। तो सॉलिड के क्या होते हैं, इन बिटवीन होते हैं, इंटरमीडिएट होते हैं। तो सॉलिड लिक्विड्स के ग्रेटर देन गैसेस होते हैं और लेसर देन सॉलिड, यानी कि both A and B are the correct answers, बराबर। Interactive forces are dash in ideal gases, ideal gases में इंटरैक्टिव फोर्सेस कुछ नहीं होते, निल, जीरो। ओके, एक और देखते हैं न्यूमेरिकल। एट कांस्टेंट टेम्परेचर, यानी कि फिर से क्या आ गया अपना बॉयल्स लॉ आ गया है ना। प्रेशर कितना है, 22.4 है ना। तो बॉयल्स लॉ का पहले इक्वेशन लिखती हूँ मैं, P1 V1 is equal to P2 V2, यह है अपना बॉयल्स लॉ का इक्वेशन। इनिशियल प्रेशर क्या है, Initial pressure is 105 है ना, इनटू वॉल्यूम क्या है इनिशियल 22.4 है ना, इक्वल टू फाइनल प्रेशर क्या है 210 यानी कि 210, और V2 क्या है नया volume, new volume you need to find out. तो V2 will be equal to, कैसे फाइंड आउट करोगे, 105 इंटू 22.4 डिवाइडेड बाय 210 है ना। तो देखिए 105 गुणिले 2, मतलब इस 105 का डबल करोगे तो आ जाएगा 210। So this is 1 1 and this is 2, right. तो 22.4 को क्या करोगे, 2 से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा 11. V2 is equal to 11.2 dm cube है ना, 11.2 dm cube, यानी कि option B is the correct answer. समझ में आ गया आपको? यस। तो यहाँ पे हमने देखे कुछ क्वेश्चन, उसमें से हमको क्या पता चला कि देखिए जब भी आपको फिजिकल chemistry में आपको फॉर्मूला पता है तो आप उस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाओगे। पण मी इथे नेहमी एक तुम्हाला ट्रिक सांगितलेली याच्या आधी पण काही चॅप्टरच्या वेळेला की फिजिकल chemistry च्या क्वेश्चनमध्ये क्वेश्चन बरोबर गप्पा मारायचे असतात, क्वेश्चन के साथ बातें करना होता है। उसका रीज़न ये है कि क्योंकि फिजिकल chemistry के क्वेश्चन आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड कभी नहीं मिलेंगे, ते कधीच सरळ जेवण नाही करत, ते उलटं जेवण करतात। काही ना काहीतरी ट्रिक, काही ना काहीतरी उलटा सुलटा कॉम्प्लिकेशन आपल्या क्वेश्चनमध्ये ते ॲड करतात एक्झामिनर, राईट। ऑर्गॅनिक आणि इनऑर्गॅनिकचे क्वेश्चन थोडेफार स्ट्रेट फॉरवर्ड असतात, उसमें ज़्यादा हम लोगों को दिक्कत नहीं आती, लेकिन फिजिकल में बहुत बार आती है। न्यूमेरिकल्स में सबसे ज़्यादा आती है, न्यूमेरिकल्स में पता ही नहीं चलता कि फॉर्मूला कौन सा यूज़ करें। तो उसके लिए एक सोल्यूशन मैं आपको देती हूँ। <clears throat> हर एक चैप्टर में जिसमें फिजिकल chemistry का चैप्टर है, जिसमें न्यूमेरिकल्स है, जिसमें फॉर्मूला है, सारे के सारे फॉर्मूला स्टार्ट टू एंड एक पेज पे लिखना है। वो पेज अपने जहाँ पे आप पढ़ाई के लिए बैठते हो, आप अभ्यासाला जिथे बसता त्याच्या समोरच्या भिंतीवर लावायचं। रोज येता जाता सॉलिड स्टेटमध्ये एवढे आहेत, स्टेट्स ऑफ मॅटरमध्ये एवढे, थर्मोडायनामिक्समध्ये एवढे आहेत, इक्विलिब्रियममध्ये एवढे किंवा अजून काही, राईट। तो वो सारे फॉर्म्युले, ते सगळे फॉर्म्युला रोज येता जाता बघायचे, अभ्यासाला बसताना बघायचे आणि न्यूमेरिकलची प्रॅक्टिस करायची, राईट। न्यूमेरिकलच्या बरोबर क्वेश्चन बरोबर गप्पा मारायच्या, गप्पा मारता मारता उससे बातें करते करते हम लोगों को क्लिक होता है, अच्छा इसमें ये पूछा है, ये दिया है, तो ये फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा, वो फार्मूला तो मुझे पता है, मैंने पढ़ा है इसके पहले, राइट। तो मैंने लिस्ट में फार्मूला मैंने बनाया था, वहाँ पे मैं रोज़ उसको देखती थी। I can pick that formula and use that formula for the question, और फटाक से एक मिनट से पहले मुझे उस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, राइट। तो ऐसे ही करोगे तो सीईटी में आपका अच्छा खासा स्क्वायर आएगा। नहीं तो टाइम मैनेजमेंट या फिर ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर अपने को कंसेप्ट क्लियर नहीं है, अपने कंसेप्ट ही पूरा पक्का नहीं है, कन्सेप्टमध्येच आपल्या काही प्रॉब्लेम आहेत. कुठला फॉर्म्युला कशासाठी आहे, अच्छा डेन्सिटीचा, तो डेन्सिटी एम बाय व्ही आहे का व्ही बाय एम आहे, अच्छा नंबर ऑफ मोल्स तो काय आहे, तर ह्याच्यामध्येच आपली जर कन्फ्युजन असेल तर त्याच्यात मग वेळ जातो है ना. एन बाय व्ही या व्ही बाय एन वो याद रखने में या फिर ते आठवायला तुमचे 10, 20, 30 सेकंड जातात, राईट. आणि त्याच्यामध्ये तुमचा पूर्ण मग कॅल्क्युलेशन बिघडतं. टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, क्योंकि हर एक क्वेश्चन के लिए उतना कैलकुलेटेड टाइम ही अलॉट किया जाता है. और अगर अच्छे कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए तो अच्छा परसेंटाइल आना सीईटी में बहुत ही ज़रूरी है. जैसे कि अभी रिसेंट वाला आपने देखा होगा, mahacet.org इस वेबसाइट पे जाओ, आपको वहाँ पे रिजल्ट देखने को मिलेगा. कैप राउंड 1, 2, 3 रिजल्ट देखिए. 100 परसेंटाइल वाले पहले पानभर विद्यार्थी, पानभर पहला पहला पूरा पेज भर के 100 परसेंटाइल वाले बच्चे, 100 परसेंटाइल. तो मान लो कितना कंपटीशन है देख लीजिए. और अगर आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिलना है, जैसे कि देखो मुंबई में VJTI है या फिर UDCT ICT है, पुणे में COEP है, या फिर बहुत सारे कॉलेजेस महाराष्ट्र के अलग अलग कोने में हैं, उसमें अगर आपको एडमिशन मिला है तो आपको अच्छा परसेंटाइल मिलना बहुत ज़रूरी है. इसके लिए अच्छे से प्रिपेयर करो बच्चों, कॉन्सेंट्रेट करो, प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन का बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है. आज के लेक्चर के बाद फिर से आप क्या करने वाले हो, PYQ ले लो या फिर कोई भी प्रैक्टिस क्वेश्चन ले लो फ्रॉम एनी सोर्स अवेलेबल. आपके पास जो बुक अवेलेबल, जो सोर्स अवेलेबल है उसमें से क्वेश्चन ले लो, प्रैक्टिस कर लो. And if you have any kind of doubt, you are always welcome, you feel free to ask any type of doubt here, ठीक है. So that's all from my side and let's conclude here only. Thank you so much बच्चों, all the best to you and take care. Bye bye.